अगर आपको concept अच्छे से समझ में आ जाए तो वीडियो को like करना और हमारे चैनल को subscribe करना मत बूलना इस question में कह रहा है A stone falls from a balloon that is descending at a uniform rate of 12 meter per second The displacement of the stone from the point of release after 10 seconds is देखो यह कोई balloon है माल लेते हैं यह balloon descend कर रहा है यानि कि नीचे की तरफ आ रहा है किस velocity से आ रहा है माल लेते हैं velocity 12 meter per second की velocity से यह balloon नीचे की तरफ आ रहा है जब यह balloon नीचे की तरफ आ रहा था तो माल लेते हैं इस point of time पर इस point of time पर आप balloon के अंदर हो और आपने क्या किया एक पत्थर को ड्रॉप कर दिया किलियर है जब आपने पत्थर को ड्रॉप किया पत्थर ने 10 सेकंड के बाद T is equal to 10 सेकंड 10 सेकंड के बाद कितनी displacement ट्रेवल करी यह हमें बताना है किलियर है भाई साब तो एक बैलून है जो डिसेंड कर रहा था constant velocity से 12 मीटर पर सेकंड की velocity से किसी point of time पर आपने पत्थर को फैक दिया बैलून के अंदर से यहां से फैका अब जिस किस velocity से इस पत्थर को आपने फैका पहले तो हमें यह देखना है यहां पर हम पत्थर की velocity निकालेंगे वो कितनी होगी और जिस point of time पर आपने पत्थर को फैका बैलून से वहां से 10 सेकंड में इस पत्थर ने कितनी displacement ट्रेवल कर ली यह इस question में पता ना है देखो बैलून नीचे आ रहा था constant velocity से बैलून नीचे आ रहा था constant velocity से इसका मतलब आप भी constant velocity से नीचे आ रहे थे जब आप भी constant velocity से नीचे आ रहे हो तो इसका मतलब आपके हाथ में जो पत्थर है वो भी constant velocity से नीचे आ रहा है तो इसका मतलब यहाँ पर आप पढ़ोगे inertia inertia की वजहासे ऐसा होता है क्योंकि आप motion में रहना चाहते हो ये पत्थर भी motion में रहना चाहता है हाना आपके हाथ में जो पत्थर है वो मोशन में रहना चाहता है किस मोशन में किस वलोसिटी से रहना चाहता है जिस वलोसिटी से बैलून नीचे की तरफ आ रहा था तो वो सेम वलोसिटी से ही यह पत्थर जो है नीचे गिरेगा इसका मतलब यहां पर जो स्टोन की वलोसिट है मेरे बाई 10 सेकंड यह कुश्चन में दिया है इस 10 सेकंड में A से B के बीच में कितना displacement travel किया A से B तक कितना displacement travel किया है कि इस question में हमें बताना है क्लियर है बाई साथ अब अब यहां पर आप इस question को किस तरह से करेंगे attempt करेंगे ध्यान रखना है उसको समझेंगे भर यह हम लेते हैn से इस पॉइंट से नीचे होगा तो Negative ले लेना है ठीक है इस point से इधर होगा तो positive इधर होगा तो negative ठीक है भाई ये वाले दोनों cases तो आप motion इने straight line में पढ़ते हो जब road पर जो कोई motion हो रहा है लेकिन vertically कोई motion होता है तो अब हम यहाँ पर यह देख रहे हैं अब हरा तो ऊपर होगा तो positive नीचे होगा तो negative यह ध्यान लखना है तो इस point से a point से हमने stone को नीचे फैका किस velocity से 12 meter per second की velocity से कितना time लगता है इस पत्थर को b पर आने में 10 second a से b के बीच में क्या निकालना है displacement तो s is equal to ut plus half a t square वाला formula लगा देंगे s हमारी displacement होती है initial velocity दी हुई है question में 12 यह negative ले ले लेते हैं क्यों negative लेंगे क्योंकि reference point से जो पत्थर आ रहा है वो नीचे की तरफ आ रहा है velocity नीचे की तरफ है तो minus 12 time कितना लगता है मेरे भाई 10 second question में दिया है हाँ acceleration due to gravity यह जो है g के equal हो जाएगा क्योंकि free fall वाली condition हो गई तो इस case में acceleration due to gravity होगा वो ले ले लेते हैं minus 9.8 negative क्यों लिया क्योंकि इस reference point से जो है acceleration नीचे की तरफ है उपर होता तो positive ले ले लेते यह नहीं करना reference point से पत्थर नीचे आ रहा है acceleration नीचे की तरफ होगा तो इसलिए यह negative ले लिया है वैसे तो motion अंडर gravity में g हमेशा negative ही होगा अगर direction के इसाफ से देखेंगे तो always क्योंकि g हमेशा downward ही act करता है g हमेशा downward ही act करता है यह ध्यान लगना clear है तो minus 9.8 t square कितना टाइम लगता है भाई साब 10 seconds तो 100 ले ले लेते हैं इसको solve कर लेंगे यह आ गया minus 120 और यह हो गया minus 4.9 into 100 clear है भाई साब यह हो गया minus 120 minus इसको solve कर लो भाई साब यह आ गया 490 हाना 490 490 और 120 कितना हो गया जीरो नोर्दो गया रहा है एक हांसी लगा एक का रिक मातर इच्छा है 610 minus का 610 मीटर clear है यह आ गई हमारी displacement भाई अब option में देख लो एक बार option match करेंगे तो हमें 610 मिलेगा लेकिन यह positive मिल रहा है यह positive तो घवराना नहीं है कि भाई यह तो positive है हमारा answer आया negative में तो मेरे भाई मेरे प्यारे छोटे भाई घवराना नहीं है negative का मतलब है reference point से displacement की direction negative साइड में है इसलिए यह negative आया magnitude की बात करेंगे magnitude की बात करेंगे तो वो 610 मीटर ही होगा clear है क्योंकि आपको पता है मेरे भाई displacement कैसी quantity होती है बताओ कैसी quantity होती है मेरे भाई यह vector quantity होती है यह आपको पता है तो reference point से यह हमारा reference point था यह point से displacement नीचे की तरफ है तो मैंने बता दिया नीचे की तरफ होगा तो negative उपर लेंगे तो positive ले लेना clear है तो इस question का option जो है 3 यह सही है clear है इस question में कह रहा है two bodies of different masses ma and mb are dropped from two different height a and b the ratio of time taken by the two to cover these distances are तो time period का ratio निकालना है माल लेते है भई एक body यह यह body है इसका mass है ma एक दूसरी body है mb इसका mass है basically दूसरी body इसका mass mb है इस ground से जो mass a है उसकी height है a यह a ले लेते हैं जो body b है जिसका mass mb है इसकी height है b तो mass a को यहां से drop किया जाता है और mb को यहां से drop किया जाता है clear है तो drop किया जाता है drop का मतलब क्या है drop का मतलब है कि जो initial velocity है zero होगी initial velocity क्या होई zero हो गई इन दोनों cases में दोनों body की जो initial velocity है यहां फिर ऐसा बोल दो कि जहां से drop किया वहाँ पर इसकी velocity zero हो गई तो यहां पर u a zero हो गया यहां पर u b zero हो गया माल लेते हैं इसको time लगता है t a इसको time लगता है t d इसकी height a d हुई है इसकी height b तो formula लगाएंगे s is equal to ut plus half a t square का इस formula में हम sign convention का भी ध्यान देंगे sign का भी ध्यान देखो भई books में क्या होता है कभी sign लगा देते हैं कभी नहीं तो गड़बड हो जाता है तो उपर देखेंगे तो positive नीचे देखेंगे तो negative और यह हमारा reference point होगा ma की बात करेंगे तो यह हमारा reference point होगा यह हमारा reference point होगा reference point से नीचे displacement हो रहा है यह जो displacement हो रहा है reference point से नीचे हो रहा है clear है initial velocity इसकी 0 है यानि की UA यह UA जो है इस case में 0 हो गया है ठीक है भाई plus half a acceleration due to gravity यह minus g हो जाएगा और t time लगता है t a यानि की t a का y square clear है तो minus a is equal to minus half g into t a का square g हमेशा downward react करता है g हमेशा जो होगा downward react करेगा इसलिए negative आएगा तो यहां से आप देख सकते है यह minus से minus उड़ा दो यह हो जाएगा 2 a upon में g that is equal to t a का square clear है यह हो गया time period of body 1 यानि की 1 यानि की a body जो है जो body जिसका मास M है यह उसका time period आ गया similarly similarly अगर मैं time period निकालूंगा tb का तो tb square is equal to 2 हो जाएगा 2b upon में g यह तो होगा equation number 2 हो जाएगी हमें क्या निकालना है ratio निकालना है time period का equation 1 यह हमारी equation 1 है और 1 divided by 2 कर दो तो t a का square upon में tb का square clear है मेरे भाई यहां से हो गया 2a upon में g यह हो जाएगा 2b upon में g clear है 2 से 2 cancel होता है g से g cancel होता है इसका मतलब यह आ गया a by b तो t a upon में tb that is equal to square root of a upon में square root of clear है मेरे भाई यहनि कि third option जो है correct है third option क्या है इसका correct है इस question में कह रहा है a ball p is dropped vertically and another ball q is thrown horizontally with the same velocity from the same height and at the same time if the air resistance is neglected then चार option दियें चार option में बताना है कौन सा option सही है क्या ball p जो है q से पहले पहुंचेगी ground पर या ball q जो है p से पहले पहुंचेगी ground पर या दोनों ball जो है same time पर पहुंचेंगी या the respective mass of two ball will decide the time बाई ऐसा है इस question को मैं बताऊंगा लेकिन इस video को आप last तक देखना मैं यहाँ पर इस fourth option को भी prove करूँगा बहुत सारे बच्चे ऐसा है वह सोचते हैं कि अगर मान लो एक बहुत भारी पत्थर लिया और एक छोटा सा पत्थर लिया दोनों का मास अलग है जो भारी वाला पत्थर उसका मास बहुत ज्यादा है एक छोटू पत्थर लिया उसका मास कम है तो जो भारी वाला पत्थर ह है उसका टाइम जा उसको टाइम कम लगेगा ग्राउंड पर आने में और जो छोटू पत्थर है उसको टाइम ज्यादा लगेगा ऐसा मेरे बहुत सारे छोटे भाई लोग है वो ऐसा समझते हैं तो इस वीडियो को लास्त तक देखना मैं इसका आंसर आपको जरूर आले question को attempt करते हैं बही माल लेते हैं यह कोई tower है हरा यह tower है मेरे भाई इस tower की height h tower की camera इसने बोला है कि बहें इस tower की highest सब्धिन आपा से जो पी बॉलब अरा पाव बॉल पी इसको ड्रॉप कर दिया गया लिए इस experimenting i is 0, height एच है initial velocity इसकी 0 हो गई, अब जो दूसरी ball है Q, दूसरी ball Q है, same height से ही इसको इस तरह से फैका गया है, इस ball को इस तरह से फैका, यानि कि इसको horizontal velocity दी, इसकी horizontal velocity वो तो 0 नहीं होगी, लेकिन इसकी vertical velocity यह क्या होगी, u v that is equal to 0. Vertical direction में velocity का component 0 होगा, क्योंकि initial velocity किस direction में horizontal direction में, तो vertical component velocity का 0 होगा, क्लियर है मेरे बाई? तो इस case में भी initial velocity 0, vertical component, इस case में भी initial velocity 0, vertical component. तो दोनों cases में initial velocity 0 है, vertical component वाली है, क्लियर है? तो जब ball का movement vertically हम देखेंगे, इस तरह से ball आएगी, तो हम हमेशा vertical component की बात करते हैं, ये projectile में भी हम करते हैं, और motion under gravity में भी हम यही चीज करते हैं, तो हम vertical component देखेंगे velocity का, तो दोनों case में vertical component velocity का 0 है, clear है, अब हम यहाँ पर equation लगाएंगे, s is equal to ut plus r ut square तो भाई, दोनों ball की बात करेंगे, पहले p ball की बात करते हैं, कितने height से फैंका, इसको h height से फैंका, तो भाई, इसको भी check कर लो, reference point है हमारा यह positive, यह नीचे negative, तो हमारा reference point यह ही है पूरा tower की height है, यह reference point है, reference point से इसको फैंका, तो इसका displacement हुआ, minus h, initial velocity up into time लगता है, मालनो, tp plus half acceleration due to gravity minus g, क्योंकि acceleration due to gravity हमेशा downward act करता है, minus g ध्यान रखना, all tp का square, initial velocity 0 है, तो यह 0 हो जाएगा, तो यहां से आ गया minus h is equal to half minus g into tp square, clear है, यह minus से minus cancel हो गया, तो tp तुमारे पास आ गया, square root of 2 h upon g, आप यहां से देख सकते हो, time period किसके ओपर depend कर रहा है, height के ओपर और acceleration due to gravity के ओपर mass के ओपर तो कते ही depend नहीं कर रहा, mass के ओपर कते ही depend नहीं कर रहा, इसका बला option जो 4 है, option 4 तो बिल्कुल ही गलत हो जाता है, option 4 बिल्कुल ही गलत हो जाता है, बट आप थोड़ा सा थाम के बैठिए, वीडियो को लास तक देखना, मैं आप पर प्रूब करूँगा, mass का रोल किस तरह से play होता है, लोग ऐसा सोचते हैं कि बहीं कोई भारी चीज़ा वो जल्दी गिर करूँ, यानि कि जो q ball है, उसको कितना time लगेगा, same height से फेका, तो minus 1, initial velocity इसकी भी 0 है, half, acceleration due to gravity minus d, और यह हो जाएगा tq का square, इसको solve करो के तो यह भी तुम्हें यही मिलेगा, tq is equal to square root of 2h upon z, तो आप यहां से देख सकते हो, दोनों के लिए जो time period आया, tp is equal to tq, यह आप को clear है, तो इसका मतलब दोनों को same time लगेगा, दोनों ball को ground पर आने में same time लगेगा, इसका मतलब आपका option number 3 जो है, बिल्कुल सही हो जाता है, clear है, तो ball P जो है, ground पर पहले पहले पहुंचेगी, यह भी गलत है, ball Q ground पर पहले पहुंचेगी, यह भी गलत है, दोनों ball same time पर पहुंचेंगी क्योंकि mass के उपर depend नहीं करता यह जो केस है mass के उपर depend नहीं करता the respective mass of the two ball will decide the time यह तो मैंने बताए दिया mass के उपर depend नहीं कर रहा तो option 3 जो है सही हो जाता है clear रहे आता है अब मैं अपने भाईयों का यह doubt जरूर clear करूंगा जो भारी चीज है जिसका mass ज्यादा होता है उसको कम time लगता हो जिसका mass कम होता है ज्यादा time लगता है ऐसा बहुत सारे भाई सोचते हैं इस डाउट को क्लियर करते हैं देखो भाई माल लेते हैं एक छोटा सा मास का टुकड़ा है यह स्मॉल एंट एक बड़ा मास का टुकड़ा है क्यों ठीक है न भाई यह हो गया बड़ा मास का टुकड़ा जिसका मास है कैपिटल है क्लियर है दोनों को सेम हाइट से है दोनों की velocity सेम है सब कerne में रखना से माइट से पैगा से एक ये जो केस है ना ये तभी बैलिड है जब दोनों को से माइट से पैखेंगे से रहेज़ें चाहिए है तभी जो time होगा, same होगा. तो बात करते हैं यहां पर, तो देखो इसका जो mass का, यह जो mass है, small m, इसका weight कैसे act करेगा, नीचे act करेगा, mg, color दूसरा लेते हैं मेरे भाई, ठीक है, और अगर मैं drag की बात करूँ, तो दोनों के, इसके उपर जो drag लगेगा, वो इस direction में लगेगा, drag ज यह जो मालों यह जो मास है नीचे इस तरह से मूव करेगा इसका एक्सेलरेशन होगा ए ठीक है अब इसको बैलेंस करो तो ड्रैग जो है एक तरह से फोर्स है इसको F ले लेते हैं हम तो जब बैलेंस करते हो इसको तो यह आएगा F-MG that is equal to minus M A यह हम फोर्स को बैलेंस करना सी लिखते हैं Newton's law of motion में भाई यह force उपर लग रहा है तो positive ले लिया यह mg नीचे लग रहा है तो यह negative ले लिया is equal to similarly यह जो M में है यह नीचे की तरफ लग रहा है इसलिए मैंने माइनस M में लिया है that means net force is equal to mass into acceleration यह हम पढ़ते है Newton's second law में clear है अब question में आप देखो question में क्या बोला है if air resistance is neglected question में बोल रहा है if air resistance is neglected यहाँ देखो यह दिखा हुआ है यह assume क्या हुआ है अब अगर air का resistance neglect कर दूँगा ना मेरे भाई तो यह drag force 0 हो जाता है drag force 0 हो जाता है तो minus mg is equal to minus ma clear है भाई साब तो यहां से mg और यह ma मिला अब एक चीज बताओ यह है acceleration जब यह पत्थर नीचे गिरेगा जब यह पत्थर मेरे भाई नीचे गिरेगा किस acceleration से गिरेगा acceleration due to gravity से तो यहां पर a की value क्या हो जाएगी g हो जाएगी यह दोनों जहें cancel हो जाते हैं कुछ बचेगा ही नीच that means इस case में net force इसके ओपर क्या लग रहा है जीरो लग रहा है net force कुछ है ही नी इसके ओपर net force ही नी भाई free fall की condition है कौन सी condition है यह free fall की condition है same चीज तुम्हें यहां भी मिलेगी मालो drag force हो गया minus यह capital mg that is equal to capital M minus में और यह a अब a क्या होगा g के क्या होगा acceleration due to gravity क्योंकि free fall वाली condition में आता है यह यह सारी condition क्या है free fall वाली condition अब drag force 0 हो जाएगा तो यह आपके पास मिलेगा minus mg that is equal to minus m into g ag के बराबर हो जाएगा minus से minus उड़ गया mg से mg उड़ गया तो इसका मतलब इस case में भी net force आपके पास कितना लगा 0 लगा इसका मतलब दोनों case में net force का है 0 यानि कि बाहर से हम कोई force लगाई नहीं रहे है यार यह कौन सा case होगा free fall जो अर्थ है इस ball को अपनी तरफ अपने force से खीच रही है gravity वाले force से खीच रही है तो यह कौन सी condition में आता है free fall वाली condition में अगर इसके उपर net force होता ना तो इसके अंदर acceleration आता acceleration different होता यह जो मैं right side में A लिख रहा हूं यह जो मैं right side में A लिख रहा हूं यह G नहीं होता यह पिर कुछ और value होती तो उस case में तब इनका time जो है अलग हो सकता था clear है तो आपको यहां पर आपको यह आसानी से समझ में आ रहा होगा कि जब एक भारी वस्तुव एक भारी body है और एक सिर्फ कब होगा जब same height होगी और same time होगा clear है मेरे भाई तो इस question का answer हुआ third इस question में कह रहा है A stone drop from the top of the tower touches the ground in 4 seconds एक tower की height से एक tower के top से एक पत्थर को फैका जाता है the height of the tower is about what is the height of the tower यह हमें बता रहा है आसान question है भाई माल लेते हैं यह कोई tower है इस tower की height से हमने एक stone को फैका पत्थर को फैका यह पत्थर ground पर आने में कितना time लेता है 4 seconds बहुत simple सवाल है 4 seconds लगते हैं इस पत्थर को tower के top से ground तक आने में अब आपको पता है इस पत्थर को क्या किया गया है drop किया गया है drop किया गया इसका मतलब initial velocity की क्या हो गई 0 initial velocity 0 हो गई time आपको 4 seconds दिया दिया है और height हमें निकालनी है तो हम कौन सा formula लगाएंगे s is equal to ut plus half 80 square वाला formula लगाएंगे clear है और हम यहाँ पर यह भी देख लेता है reference point यह reference point हो गया इसके ऊपर जो motion होगा वो positive reference point से की नीचे जो motion होगा negative clear है तो हमारा जो टावर का top है यह reference point माल लेते हम इसको क्या माल लेते reference point इसके नीचे जो भी हम देखेंगे जैसे इस direction में यानि कि downward direction में velocity होगी तो जीर तो negative होगी acceleration due to gravity यह भी negative होगा और displacement भी क्या होगा negative होगया तो minus h ले लेंगे clear है यह direction की बात है मैंने अपनी पुरानी वीडियो में बहुत अच्छे से इसको explain किया है reference point से हम direction जो भी लेंगे अगर downward लेंगे तो negative upward लेंगे तो positive यहाँ पर जो tower का top है यह reference point है clear है तो displacement क्या होगा minus h क्योंकि हम reference point से downward direction में देख रहे हैं हम इस direction में जा रहे हैं तो minus h initial velocity 0 है तो यह term 0 हो जाएगी तो 0 plus half a की जगे क्या जाएगा acceleration due to gravity तो यह आ जाएगा minus d यानिकि g की value 10 minus इसलिए लिया है क्योंकि g हमेशा downward act करता है तो minus 10 into t square t कितना दिया हुआ है 4 seconds तो 4 into 4 clear है मेरे भाई 2 दूनी 4 यह minus से minus उड बादो क्योंकि यह तो 0 है तो h is equal to कितना आ गया चार दुम्याट 80 80 80 meter जिस पत्थर को टावर के टॉप से फैका और उसको कितना टाइम लगा टावर के टॉप से ground तक आने में 4 seconds तो हमें यह पता चला कि इस पत्थर को 80 meter की height से फैका गया है इसका बहुत टावर की height 80 meter है clear ह तो option A जो है हमारा correct है इस question में कह रहा है a body is released from the top of a tower of height h एक body है जिसको tower के top से release किया जाता है और height कितने tower की h है it takes t second to reach the ground body को ground पर पहुचने में कितना time लगता है t second लगते है where will be the ball after t by two seconds t by two seconds में ball कहां होगी अरे बहिया यहां तो body है और यहां ball है आप चलो कुछ भी समझ लो ball माल लेते हैं ball को माल लेते हैं ball को जो है top of the tower से release किया जाता है tower की height h ground टक पहुचने में कितना time लगता है t second लगते है तो t by two seconds में यह ball कहां पर होगी यह हमें बताना है देखो कैसे करेंगे इसको समझते हैं भी माल लेते हैं यह tower है ठोड़ा जुका हुआ tower है यह ground है और यह tower का top है यहां से इस ball को drop किया जाता है release किया जाता है अब आपको पता है जब ball को release किया जाएगा यह drop किया जाएगा तो initial velocity 0 जाएगी यह हमारा reference point हो जाता है reference point से upward direction में जो motion होगा वो positive downward में जो होता है वो negative यह मैंने बता रखता है तो यह हमारा reference point है बॉल को ground तक पहुचने में कितना time लगता है मेरे भाई यह लगता है टी सेकिंड लगते हैं ग्राउन तक पहुचने में tower की height है clear है अब यह देखना है कि भाई टी बाई two seconds में टी बाई two seconds में टी बाई two seconds में क्या ball यहां पर होगी क्या ball यहां पर होगी या कहां होगी या ball यहां होगी यह हमें समझना है टी बाई two seconds में बाई बाई two seconds में कवर करेगी है ना टी सेकंड में ये एच हाइट कवर कर रही है तो टी बाइटू में कितनी कवर करेगी मेरे बहुत सारे चोटे भाई भाइब ऐसा सोचेंगे बट इस मिसकंसेट्शन को हम दूर करेंगे वीडियो को लास्ट तक देखना आपको समझ में आ जाएगा तो चलिए पहले समझते हैं को कोश्चन में पहले फर्स्ट केस लेखते हैं लेते हैं माल लीजे बॉल को टावर के टॉप से रिलीज किया जाता है और टी टाइम में स्ट fort Ce downward दारेक्षंट में displacement होगा तो माइनस है यह जीरो हो जाएगा और प्लस हाफ एक्सलीरेशन द्यू ग्रेवी टी हो जाएगा तो यह मैनस जी एंड इस-स детей स्क्य्वेर minus h is equal to minus half gt square यह minus से minus उला दो तो आपको h मिल गया half gt square clear है मेरे भाई यह equation 1 माल लेते हैं अब आगे बात करते हैं भाई ball को जब release किया था t time में t second में यह ball जो है ground पर पहुंच जाती है तो t by 2 second में कहां पर थी तो हम ऐसा माल लेते हैं t by 2 second में t by 2 second में यह ball यहां पर थी माल लेते हैं इसने कितनी height cover करी या कितना displacement cover किया x clear है same equation लगाएंगे मेरे भाई same equation लगाएंगे तो यह जाएगा minus x minus इसलिए क्योंकि यह reference point होगा तो reference point से downward direction में displacement negative minus x is equal to ut यह तो initial velocity 0 होगी तो इसको तो खतम ही कर देते हैं छोड़ देते हैं और यह किसके equal है यह है hk equal यह किसके equal है hk equal equation one से आपको पता चल रहा है तो इसका मदब x कितना हो गया h by 4 x कितना हो गया मेरे भाई h by 4 तो x की value मिल गए आपको h by 4 tower के top से t by 2 second में यह ball जो है h by 4 displacement cover करेगी और अगले t by 4 में अगले sorry अगले t by 2 second में यह displacement cover करेगी तो यह कितनी हो जाएगी 3 h by 4 हो जाएगी यह कितनी हो जाएगी 3 h by 4 अब options एक बार देखते है options पढ़ेंगे at h by 2 from the ground by ground से कितनी height पर है 3 h by 4 तो first option गलत है second at h by 4 from the ground यह भी नहीं है क्योंकि 3 h by 4 है मैंने अभी आपको यहाँ पर बताया है third option देख लेते हैं depend upon mass and volume mass और volume पर तो कते depend नहीं करेगा यह मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि जो टाइम सब्सक्राइब कहीं पर मास है ना तो मास है ना ही वॉल्यूम है इन में से कुछ भी नहीं है इसका मतलब मास और volume पर तो कते डिपेंड नहीं करेगा हाइट और टाइम पीरियर्ड पोर्ट ओप्शन पढ़ते हैं तो इसका थर्ड जो है गलत है सब्सक्राइब करेगी इसको समझते हैं कैसे समझने के लिए हम एक अच्छा सा प्यारा सा डाइग्राम बनाएंगे माल लेते हैं यह इस बाल को इस टावर के टॉप से रिलीज किया तो ऐसा कर लेते हैं विप राबर टू सेकिंड लेते हैं टू सेकंड लेते हैं रिए भाई ठीक है ती बराबर two seconds में यह ball जो है ground पर पहुँच जाती है टी बराबर two seconds में यह ball जो है इस ground पर पहुच जाती है यह इसने height cover करेज है clear है मेरे भाई यहां तक तो ओक्ए है अब इसको समझने की कोशिश करते हैं देखो कि जब इनिशल 24. 6 0 है अभ आपको पता है free-fall में acceleration कितना होता है 10 होता है Только इसलिए direction की वज़े से द्रवाइस magnitude कितने है तो अगर हम एक सेकिन्ड में देखें तो इसकी वलोसिटी कितनी होगी यहां पर वलोसिटी कितनी होगी tigers स्वी और कितने टाइम में वन सेकिन्ड में तो अगर आप यहां पर acceleration due to gravity निकालो गए तो क्या आएगा final velocity minus initial velocity upon time तो 10 minus 0 upon में 1 तो आपको 10 मिल जाएगा clear है यह था 1 second में अब अगले 1 second में देख लेते हैं अगले 1 second में यानि कि यह बॉल जो है ground टक पहुंच जाती है तो यहां पर जब ग्राउंड पर पहुंचने से पहले इसकी velocity कितनी होगी 20 होगी कितनी होगी 20 होगी दो देखो वी से यहां पर velocity बढ़ गई 10 से बढ़ती चली जा रही थी velocity 10 से बढ़ती सब लगता है आप यहां पर किलीर ली देख पा रहे हो इस वन सेकंड में इस दिस्थे वन करी यह डिस्टेन्स टेवल करी रहा बहुत चोटी सी क्योंकि वहलोसिटी क्या करें तो पर कैसे रहे हुए क्या अब आप एक बात बताओ, जैसे ही velocity बढ़ाओगे, तो distance जादा travel होगी, कम time में, हना, first case में, velocity कम है, तो displacement जो होगा, travel किया होगा displacement, वो भी कम होगा, लेकिन time जो होगा, वो ज्यादा लगेगा, हना, second case में, velocity बढ़ जाती है, तो displacement भी क्या हो जाएगा, travel किया होगा displacement, वो और इसको भी t by 2 लगा, तो यानि कि, जो h by 4 displacement ट्रेवल किया, question के according, h by 4 displacement ट्रेवल किया, t by 2 second में, उस समय velocity कम थी, और जब अगला जो t by 2 time में, जो displacement ट्रेवल किया, उस समय velocity बढ़ गई, velocity क्यों बढ़ी, क्योंकि acceleration due to gravity constant है, आपका g constant है 10, तो acceleration due to gravity की वजहा से, आपकी velocity क् हर interval पर बढ़ती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, जैसे-जैसे velocity बढ़ती चली जाएगी, वैसे-वैसे displacement traveled by the ball और by the body, वो भी बढ़ता चला जाएगा, कम time में, clear है, तो इसलिए, ये जो displacement हुआ, यहां से यहां तक, one second के अंदर, ये 3 h by 4 हुआ, और यहां से t by 2 त ये ध्यान नखना है कि acceleration due to gravity की वजहा से velocity क्या होती हर interval पर बढ़ती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, 0 से 10, 10 से 20, 30, 40, 50, एक एक सेकेंड का अगर मैं interval लूतो, तो हर interval में velocity बढ़ती चली जाएगी, जैसे-जैसे velocity बढ़ती चली जाएगी displacement traveled by the body बढ़ती चली जाएगी, कम time में, clear है, तो इसलिए जो 3H by 4 आपको मिला न, ये T by 2 time में 3H by 4 cover कर गया, क्योंकि इस case में velocity ज्यादा है, than the उपर वाला case, जो ये वाला है न, ये यहाँ पर, T by 2 जो, जिसमें H by 4 displacement cover, clear है, तो अब आपको ये misconception जोता, ये हट गया है आप कि, tower height को, बलब H height को cover करने के लिए, कितना time लगा, T, तो H by 2 height को cover करने के लिए, T by 2 नहीं लगेगा, T by 2 time लगेगा, H by 4 distance को cover करने के लिए, clear है मेरे भाई, समझ में आ गया, तो इस question का answer हुआ, 4, 4 of both option सही है, इस question में कह रहा है, body is sleeping from an inclined plane of height H and length L, एक body है, जो sleep कर रही है, inclined plane से, जिसकी height है H और length है L, जो inclination की length है, वो L है, if the angle of inclination is theta, if the angle of inclination is theta, the time taken by the body to come from the top to bottom of this inclined plane is, इस body को top से bottom तक आने में, inclined plane पर top से bottom तक आने में कितना time लगेगा, यह हमें बताना है, इसको समझने के लिए, पहले हम एक inclined plane बनाते हैं, माल लेते हैं, यह हमारा जो है, एक inclined plane है, ठीक है, इस inclined plane की यह height है H, और यह length है L, यह angle of inclination है theta, माल लेते हैं, यहाँ पर कोई body है, यह body जो है slip कर रही है, क्या कर रही है, slip कर रही है, जब यह body यहाँ पर top पर रखे है, और यह slip करना शुरू करती है, इसका मतलब initial velocity इसकी 0 हो जाती है, initial velocity इस case में इसकी 0 हो जाती है, तो यहाँ से आपको पता है, s is equal to ut plus half a t square वाला formula लगाएंगे, s कितना होगा, क्योंकि यह जो ball है यह body है, यह इस तरह से, top से bottom की तरह इस तरह से आएगी, हरा, तो कितने displacement ट्रेवल करेगी यह body L, हरा, L ट्रेवल करेगी, initial velocity 0 हो जाएगी, तो यह term 0 हो जाएगी, यह 0 हो गई बाई, प्लस half a t square, अब यहाँ पर हम समझेंगे, कि जो a है, a जो है acceleration, वो कितना होगा, इसको समझ रहा है, तो देखो, अगर इस ball को, या इस body को, अगर मालो, height x पर में drop कर देता, सिधा, सिधा drop कर देता, तो यह तो free fall वाली condition हो जाती, तो इस case में acceleration due to gravity क्या होता, g होता, अब चूकि इसको inclined plane पर रखा हुआ है, top पर, तो यह इसका g हो गया, यह इसका g हो गया, ठीक है, और यह जो है, हमारा angle क्या है, theta, यह angle है, हमारा theta, और एक ऐसे perpendicular droid surface पर, तो यह angle कितना होगा, इसको समझ रहा है, देखो भई, यह angle theta, यह angle 90 minus theta, अब चूकि यह पूरा का पूरा 90, तो यह 90 minus theta हो गया, तो यह वाला angle कितना हो गया, मेरे भई, यह theta हो गया, अब g क्या है, आपको पता है, g एक vector quantity है, तो g का यह component कितना हो जाएगा, g cos theta, और g का यह वाला component कितना हो जाएगा, g sin theta, अब आप को मिल गया कि भाई इस डारेक्शन में जब मोशन हो रहा है तो एक्सिलरेशन डू टू ग्रैविटी क्या होगा जी साइन थीटा या एक्सिलरेशन क्या होगा जी साइन थीटा नौट एक्सिलरेशन डू टू ग्रैविटी एक्सिलरेशन डू टू ग्रैविटी का वो कंपोन जो इस डारेक्शन में है, motion के along है, वो कौन सा होगा, g sign theta, clear है, अब यहां से एक चीज़ और समझ लेते हैं, क्योंकि यह inclined plane है, तो ऐसा कर लेते हैं, यह reference point है, हमारा, इस direction में plus ले लेना, इस direction में negative ले लेना, ऐसे ऊपर positive ले लेना, नीचे negative ले लेना, यह graph वाले, यह जो graph बनता है, आपका xy वाला, plus, minus, इस तरह से लेते हैं, minus, minus, sorry, plus, तो इस तरह से कहते हैं, इसको rotate कर दिया, inclined plane प हो गया, reference point से इस direction में हम लेगे, सब कुछ negative, तो इस direction में reference point से देखेंगे, यह तो L कितना हो जाएगा, minus L, यह minus L हो जाएगा, clear है, reference point से negative direction में बात करें, that is equal to 0, यह तो 0 हटाई ही दो जाएगा, plus, half, a, a, जो होगा, acceleration कितना होगा, इस case में, g sin theta, यह अभी मैंने बताया, क कितना होगा, g sin theta, लेकिन यह minus का हो जाएगा, minus g sin theta, into t square, t हमें निकालना है, यहां से, पर कितना हो जाएगा, यह minus से minus उड़ा दो, पहले तो यह हो जाएगा, 2L upon में, 2L upon में, g sin theta, that is equal to t square, तो अगर हम यहां से देखें, तो t हमारा क्या आजाएगा, मेरे भाई, यह आज से, अब option में, देखो, यहां पर L, option में, 2L upon में, g sin theta, बहीं, check कर लो, एक बार हम चेक कर लेते हैं, यहां देखो, 2H upon में, यह नहीं होगा, 2L upon में, g, यह भी नहीं होगा, 2H upon में, g, मलब, इस option में, l नहीं है, इस option में, l है, लेकिन हमारे साथ जब l है, तो नीचे, sin theta, यह भी नहीं होगा इस option में जी है यहां एप यह क्या करना है अब फोर्ट आप्शन को अगर आप देखो गे यहां पर है और जी है और उसी में भी नहीं है और एक ऐसा ता जिसमें एल था लेकिन उसमें साथ में होना चाहिए था तो जाता है अब बाखी के तीन अप्शन में नहीं है तो इसका लब ल को भी अटा देंगे ल को भी करेंगे अब चूप कि राइट अंगल ट्राइंगल बन रहा था तो आप साइन थीटा कितना होता है परपेंडिकलर अपॉन में हाइपोटेनियस यहां से आपको एल मिल जाएगा एल कितना ह पॉन में साइन थीटा कि लिए मेरे भाई इस यहां रख दो यह कियनंतलच पॉन में गीन जी एंटू साइन थीटा तो हमाली था धीटा लिग देंगे दो चैनल पहले थैन ङहां पर है है वाला हो गया यहां से इस तरह से लिख सकते हैं वन अप औन साइन स्काल श्रीटा भार आजाएगा रीटा हो जाएगा यह और रू स्क्राइड में टू एच अपॉन में यह हमारा आग्या टाइम कि यह आग्या हमारा टाइम पिड़ेट टीस गौल टू वन अपॉन साइ कि लिए रभर ऊप्षन करख इसमें ध्यान रखना ही कि जो एक्सिलरेशन था ना जो एक्सिलरेशन डूटू ग्राविटी ता जी उसके दो कंपोनेंट ॅट्च के लान एक अंक य॥ उसके कंपोने clear है इसका option third जो है correct गों करने के लिए ध्यान से इस वीडियो को देखो मिरे भाई ध्यान से देखो बहुत बड़ी आप नए वीडियो देख ली अब इस question को को कुष्चन को अटेंप्ट करेंगे कोश्चन पढ़ते हैं पहले कोश्चन में कह रहा है इन में इन बैलून राइज इंग वर्टी कली विद एक्सिलरेशन और 4.9 मीटर पर सेकंड स्क्वार एक आदमी बैलून के अंदर बैठा है और बैलून जो है राइस कर रहा है सेम ही एक्सिलरेशन से बाल भी राइस करेगी इस आदमी के पास एक बाल है वो बाल भी सेम एक्सिलरेशन से राइस करेगी इसका मतलब एक्सिलरेशन ओफ मैन एक्सिलरेशन ओफ बैलून सेम होगा क्लियर है अब यह आदमी जो है ना इस बाल को रिलीज करता है यह आप प पहुंचता है जब यह बैलून दो सेकिंड से मलब ग्राउंड से दो सेकिंड के बाद उपर पहुंचता है तो यह आदमी जो है बैलून से बॉल को रिलीज कर देता है clear है the greatest height above the ground raised by the ball in बॉल ने greatest height कितनी attain करी बॉल की जो maximum height भी वो कितनी होगी यह इस question में बताना है question को समज़ते हैं पहले video आपब देखी यह निकल रहा था तो यह हम माल लेते ग्राउंड ग्राउंड से bet dim उपजा रहा था यह आपने देखा था वी बहुत अच्छे से बेलून यहां से ground से इस point तक आने में कितना टाइम लेता है माल लेते हैं ती बराबर तू सेकेंड बेलून ने लिए इस point पर जारी कि ground से इस point तक जो हाइट attain करी वो माल लेते हैं है h1 कितने हेट अटें टरी ग्राउंड से इस पॉइंट तक आने में बैलून ने कितना टाइम लिया दो सेक्टिंड और हाइड कितनी अटेन करी अब जब बैलून इस पॉइंट पर आ गया आपने बैलून के अंदर आप बैठेते और आपने बॉल को रिलीज कर दिया अब होगा क्या एक्शुल में यह समझते हैं जब बैलून यहां पर था और आपने बॉल को रिलीज किया तो ऐसा तो नहीं था कि बैलून रेस्ट में था इस पॉइंट पर यादि कि इस इस इंस्टेंट पर बैलून जो है रेस्ट में तो कता ही नहीं था बैलून तो कंटीनियूसली मूब कर रहा था ना मे उपर जा रहा था ला, इस पॉइंट पर, same velocity से आप भी उपर जांगे, और same ही velocity से, यह ball भी उपर जाएगी, clear है, तो आपने जब ball को यहाँ पर release कर दिया, जब आपने ball को यहाँ पर release किया, तो कुछ generosity से, वो कुन सी velocity होगी, कि जिस वलोसिटी से बैलून उपर जा रहा था सेम वलोसिटी से आप भी उपर जा रहे थे उसी सेम वलोसिटी से यह जो बॉल है ना यह भी उपर की तरफ जाएगी clear है तो माल लेते हैं इस ball ने कुछ height यहां तक attain करी माल लेते हैं इस point पर आई अब यहां पर इसकी velocity 0 हो जाती है और जब यहां पर अब इसको इस तरह से दिखा देते हैं यहां से अब यह ball पहले यहां आएगी और फिर जो है यहां से वापिस ground पर जाएगी clear है तो इसका मतलब ball ने कितनी height attain करी पहले ही actual ले ले लेते हैं टी ब्राबर टू सेकिंड में इस बाद इस ball ने इस point से यह h2 cover किया clear है ऐसा क्यों हुआ क्योंकि जो balloon था वो constantly move कर रहा था बैलून तो constantly move कर रहा था ना इस instant पर यह यह जो मैंने line draw करी है black dotted line इस line पर balloon जो रेस्ट में थोड़ी था ना यार balloon तो constantly move कर रहा था move कर रहा था किस acceleration से 4.9 meter per second square acceleration से तो जब balloon move कर रहा था तो आदमी भी move कर रहा था same acceleration से यह ball भी move कर जाएगी इसका मतलब note acceleration क्योंकि ball यहां पर release हो जाएगी यह ध्यान रखना जब यहां पर ball release होगी तो यहां पर same velocity होगी जो balloon की velocity होगी जो velocity balloon की होगी वही velocity ball की होगी अना balloon की ball की और man की यह same velocity होगी acceleration सेम नहीं होगा acceleration तो balloon और man का सेम होगा क्योंकि वो दोने एक साथ बैठे हुए है लेकिन आदमी ने ball यहां पर release कर दी है मेरे भाई जब ball यहां release कर दी है तो velocity सेम होगी लेकिन acceleration क्या होगा वो होगा जी acceleration due to gravity यह इस point पर समझ रहा था यह मेरे बता दिया ऐसा क्यों हुआ क्यों कि जो है जिस acceleration जिस velocity से balloon इस point से उपर उठा उसी velocity से man भी उपर उठा उसी velocity से ball भी उपर उठी इसलिए पहले ball इस point से उपर उठेगी maximum high train करेगी वहां पर वलोसिटी जीरो होगी फिर यह बॉल जो है नीचे आएगी किलियर है वीडियो देखने के बाद अगर यह concept आपको समझ में आ गया समझ दासू एक दम कातिल आपको इस समझ में आ गया यह concept अब बहुत आसान हो गया इस अब सवाल क क्या है पहले हम H1 निकालेंगे फिर हम H2 निकालेंगे पहले हम H1 निकालेंगे फिर हम हो निकालेंगे पहले हैं च्वण के ओपर ध्यान देते हैं से यह बैवन उपर उठाता तो इस पॉइंट तक इसका एक्सिलरेशन का तो इस पॉइंट तक इसका एक्सिलरेशन कितना था 4.9 मीटर पर सेकंड स्वायर इसके ब्लाइख पर क्या वेलोसिटी होगी यह हमें निकालना है तो वी इस यू प्लस 80 वाला formula लगाओ मेरे भाई तो वी हमारा हमें निकालना है और यू हमारा 0 जाता है initial और acceleration 4.9 टाइम कितना लगता है दो सेकेंड इसका मतल़ भी आ गया 9.8 meter per second यह आ गई velocity यह same velocity यही velocity जो है बॉल की होगी यही यहीए, कमाथ बॉल की होगी किस पॉयंट पर यह ध्यान रखना मेरे भाई इस instant पर जो व्लोसिती बॉल की यहीए, वहीए, बैलून की यह आ या जो वलोसिती बैलून की थी वही वलोसिती बॉल और मैं दो भी होगी है ? अब यहां से हम H1 निकालेंगे h1 निकालेंगे s is equal to ut plus half a t square वाला formula लगा दो मेरे भाई यह हो गया h is equal to h1 ले लेते हैं ut initial velocity 0 ते तो उड़ा दो half acceleration कितना है 4.9 t square 2 into 2 ये 2 से 2 उड़ा दो ये आ गया 9.8 meter आपको height मिल गई h1 9.8 meter इसका मतलब जब balloon ground से टी बरावर 2 सेकेंड पर कितनी height पर पहुचा 9.8 meter की height पर इस balloon में से इस ball को release किया गया इस ball को release किया गया इस ball को release किया गया लेकिन ये ball जाए कुछ velocity से उपर की तरफ जाएगी कुछ velocity से उपर की तरफ जाएगी exact अगर इसका reason अगर आज जानना है आपको अगर इसका exact reason जानना है तो मैं वो भी बता देता हूं inertia कि किसकी वज़े से ऐसा होगा inertia की वजह से ऐसा होगा जो हम law of motion वाले chapter में पढ़ेंगे inertia की वजह से ही ये जो ball है ये भी same velocity से तो रहना चाहेगी ये same velocity में रहना चाहेगी जिस velocity से balloon और मैन ऊपर जा रहे थे इस लिए इस moment पर इस बॉमिंट पर इस ball की velocity same रहेगी जो velocity balloon की होगी जो velocity man की होगी clear है तो अब आपको ये clear होगया कि यहाँ पर जो velocity balloon की होगी वही velocity इस ball की होगी और उस velocity से यह जो ball है पहले उपर उठेगी, इस point पर जाएगी, यहाँ पर इसकी velocity 0 हो जाएगी, maximum height attain कर लेगी, अब अगर हम h2 निकाल पाएं किसी तरह से, तो हमें maximum height मिल जाएगी, h1 और h2 को add कर देना, तो हमें velocity of ball तो मिल चुका है, यह 9.8 meter per second, और इस point पर maximum height पर इसकी velocity 0 है, तो बहुत बढ़िया, v square minus u square is equal to 2g h वाला formula लगा दो, g negative आ जाएगा, क्यों क्योंकि acceleration due to gravity हमेशा negative act करता है, यह direction की बात है, आपको पता है, acceleration due to gravity हमेशा downward act करता है, तो minus g, वही final velocity 0 है, तो यह 0 हो गया, initial velocity, यहाँ पर इस बलग, यहां से यहां तक के बीच में हम देख velocity क्या होगी, वह यह होगी, velocity of ball, तो यह हमने निकाला है, 9.8 का square, that is equal to 2 into g की value minus 9.8 ले लो, और h2, यह h2 हमारा, h2 हमें निकालना है, minus से minus उड़ा दो, 9.8 से 9.8 उड़ा दो, तो h2 आ गया, मेरे भाई, 4.9, हाना, इस 2 से 9.8 उड़ा होगे, तो यह आएगा, 4.9, हाना, त h2 आ गया, आपके पास, 4.9, तो total height कितनी हो गई, h1 plus h2, यह हो गई, 9.8 plus 4.9, भाई, इन दोनों को जोड़ दोगे, तो आएगा, 14.7 मीटर, 14.7 मीटर, किलियर है मेरे भाई, तो इस सवाल का जो answer आया, first option जो है, करेक्टर, 14.7 मीटर, तो ध्यान रखना, इस सवाल में जो वीडियो मेंने दिखाया था, उस वीडियो के हिसाफ से, अगर आप इसको imagine करोगे, तो आपको समझ में आएगा, कि जिस, इस point पर, जो velocity, balloon की होगी, वही velocity, इस ball की होगी, वही velocity, man की होगी, यह ध्यान रखना, उसी concept को use किया गया है, इस question में, ठीक है, और यहाँ पर acceleration due to gravity क्यों आएगा, क्योंकि हमने इस moment पर, इस moment पर ball को release कर दिया था, इस moment पर ball को release कर दिया था, और वह जो velocity थी ball की, उस velocity ने इस ball को उपर लेके गई, वह velocity इस ball को उपर लेके गई, फ्रीली, इसलिए यहाँ पर, जी लिया गया है, acceleration due to gravity, clear है, तो इस question का जो answer आया, वस्त वो correct है, इस question में कह रहा है, a rocket is fired upward from the earth's surface, such that it creates an acceleration of 19.6 meter per second square, if after 5 second, its engine is switched off, the maximum height of the rocket from the earth's surface would be, question को समझते है, question में basically 2 situation दी है, मंने, second situation कासे दी है, माल लेते हैं, यह г्राउंड है, इस ग्राउंड से यह rocket है और चीघन पर पहुच जाता है, इसको point object माल लेते हैं, जभी यह rocket यहा पर पहुच जाते है, इसको point object में लेते हैं, जब यह rocket यहां पर इंजन स्को ईटाव कर दिया जाता है जब इंजन OV कर दिया जाएगा फोला सा ओर उपर ऊठेगा मादल वहालों यहां तक ओपर उठता है तो ऑपर उठख इसोंगे तो पास सेकींड में इस रोकेट मान लऄ वी हीट कवर करी यहां हाइट है एक वन हाइट तक रॉकेट गया उसके बाद जब इंजन आफ कर दिया तो कुछ हाइट तक फिर यह उपर गया एक्स्टू हाइट तक तो यह समझेंगे हम की कैसे हो रहा है यह सारी कीजे तो ग्राउंड से जब रॉकेट को रिलीज किया तो इनीशल वलोसिटी इसकी जीरो हो गई तो पहले हम एक्च वन निकालेंगे एक्च वन निकालते हैं एक्च वन इस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ एटी स्क्टेर वाला फॉर्मला लगाएंगे तो यू इनीशल वलोसिटी जीरो है तो यह जीरो जाएगी यह वाली टर्म एक्च वन आ जाएगा हाफ एक्सेलरेशन क्या हुआ इस केस में दिया हुआ है 19.6 और कितना टाइम लगा 5 सेकेंड तो 5 का स्क्वार क्लियर है तो यहां से इसको सॉल्व कर लेते हैं यह हो जाए आगा नाइंटी एट दो पंजे दस यह आ गया 49 और यह फाइव से फाइव कैंसल पास्ति पैंटालिस का पांच असले के चारव फांच चोग बीसो चार्च और चौबिस चूबिस टू पाटी फाइव मीटर यानि कि यह जो रॉकेट है टी ब्राबर फाइव सेकेंड में क 345 मीटर पर सला गया कि यह रहां कि असका कि एक्सिलरेशान था कितना थिक नवेटफ मेंटर पर सेकंड सकूर अब इस पोइंट पर इस पॉइंट पर इस रौकेट की जो His case उसका उफ कर दिया जाता है जब rocket इस point पर पहुंचता है, इसका engine जो है off कर दिया जाता है, अब due to inertia, due to inertia बही ऐसा है ना कि rocket तो constant motion में था, constant motion में था, तो rocket तो उपर की तरफ ही जाएगा, लेकिन किस velocity से जाएगा, यहाँ पर velocity निकाल लेगा, जिस velocity से जो velocity यहाँ होगी, अब rocket इस velocity से उपर जाएगा, लेकिन अब इसका engine तो off है, जब engine off है, तो एक point ऐसा आएगा, जब यह रोकी टूप पर जाएगा, तो इसकी velocity क्या हो जाएगी, 0, clear है, तो इस point पर आपको velocity V मिलेगी, क्योंकि इस point पर engine just off किया है, जैसे आप माल लो, car चला रहे हो, अगर माल लो, मैं यहाँ पर बनाता माल लो, आप car चला रहे हो, यहाँ पर आपने engine off कर दिया, अब engine off करने का मनले है, थोड़ी की car आपकी suddenly यहीं रुक गई, car भही कुछ displacement आगे travel करेगी, कुछ ना कुछ distance travel करेगी, जैसे engine off किया आपने, engine off करने के बाद कुछ ना कुछ displacement travel करेगी, माल लो, यह h1 ले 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 यह 2 ले ले ले, बिल्कुल same rocket के साथ होगा, समझ रहे हैं, तो बिल्कुल same rocket के साथ होगा, तो यहां से आपको V निकालना है और यहां पर जो velocity 0 होगी यह H2 निकालना है यह V कैसे निकाल सकते हैं आप भाई इस point से इस point तक यानि कि माल लेते हैं A, B और यह C तो A से B के बीच में A से B के बीच में हम V निकाल लेते हैं कैसे निकालेंगे आपको पता है V is equal to U plus 80 अब initial velocity तो 0 है acceleration कितना है 19.6 time कितना है पाच क्लियर है तो final velocity आ जाएगी 19.6 into 5 meter per second इस point पर अभी calculate नहीं करें क्योंकि यह काटम पीटी होगी ध्यान रख रहा है तो 19.6 into 5 यह velocity यहां पर आ गई अब जब 19.6 into 5 sorry अब इस velocity से यह rocket ऊपर उठेगा चूंकि इसका engine off है तो एक point ऐसा आएगा कि इसकी final velocity maximum height पर जाकर के 0 हो जाएगी और इस case में यहां से यहां अच्छे case में rocket acceleration कैसा होगा जी acceleration due to gravity क्योंकि rocket जो है प्रीली मूव करेगा उसको कोई force लेके जाने वाला नहीं है भाईया अब यह motion अंदर gravity वाला case हो जाएगा यहां से अब यह rocket जो है अपने आप मूव करेगा कोई इंजन तो चल नहीं रहा जब इंजन नहीं चल रहा है तो rocket कैसे मूव कर रहा है मोशन अंडर gravity वाले case में आजागा प्रीली मूव कर रहा है तो इस case में acceleration आएगा वो जी आएगा जी यहां पर रोल प्ले करेगा किलियर है अब यहां से हम जो है h2 निकालेगे कैसे निकालेगे देखो v square minus v square is equal to 2gh वाला formula लगाओ तो final velocity 0 हो जाएगी initial velocity यह जो यहां पर initial velocity होगी वो यह है तो इसका square करेंगे 19.6 into 5 into 19.6 into 5 that is equal to square कर दिया है मैंने 2 into g की value 9.8 लेकिन negative में लेगे क्योंकि g हमेशा downward act करता है जी हमेशा downward act करता है अगर यह मेरा reference point है तो जी तो हमेशा downward act करता है तो negative हो गया हना h2 हमें निकालना है तो minus से minus उड़ा दो 2 into 9.8 हमारा 19.6 होता है इसको भी उड़ा दो clear है तो h2 आपको क्या मिल गया मेरे भाई यह मिल गया 19.6 into 25 हाना 19.6 यह बचा और यह 5 और यह 5 बचा 25 इसको आप solve करोगे तो कितना आएगा यह आएगा 490 यह आएगा 490 मीटर h2 आपको मिल गया 490 मीटर h1 आपको मिल गया 245 मीटर clear है तो अब question में यही बताना था कि the maximum height of the rocket from the earth surface earth के surface से maximum height कितनी होगी यहां तक पहुंचा तो h1 प्लस h2 कर दो h1 प्लस h2 कर दो कितना हो गया h1 प्लस h2 245 प्लस 490 तो कितना आगया वे रवाई 735 clear है 735 तो यहां पर जो ध्यान लखने वाली बात है वो यह है इसकी इनिशल velocity 0 होगी और 5 सेकिंड तक तो इसका acceleration दिया हुआ है 19.6 में दिया है जब इसका इंजन ओफ कर देंगे तो यह प्रीली मूँव करेंगा विद एक्सिलरेशन ड्यूट्टी की हेलब से मूँव करेगा यह ध्यान फ्यान लख करने के बाद मोशन अंडर ग्रैविटी से पूप करेगा ती ब्राबर 5 सेकंड पर जो वलोसिटी आएगी वह हमारा इस 19.6 को यूज करके आएगी और टाइम 5 सेकंड को यूज करके आएगी इसके बाद जब मैक्सिम हाइट पर बहुत जाएगा वहां वलोसिटी 0 हो जाएगी ठीक है तो यह जो concept है इनको यूज करके इस question को attempt करना है तो इस question का जो आंसर आया 4 है ना 4th options है 735 meter clear है इस question में कह रहा है a ball of mass M1 and another ball of mass M2 are dropped from equal height if 10 taken by the balls are T1 and T2 respectively then T1 और T2 के बीच में relation निकालना है दो बॉल है जिनका mass M1 और M2 दोनों को drop किया गया इसका मतला है इनकी initial velocity 0 है और दोनों के equal height से drop किया इसका दोनों की height है है इस question का सबसे बढ़िया explanation मैंने question number 23 में दिया है मैंने वहां पर यह बताया कि बहुत सारे बच्चे हैं बहुत सारे मेरे छोटे भाई भेन है जिनको यह doubt रहता है कि बहुत बहुत चोटा सा पत्थर ले लो दोनों पत्थर को से माइट से फैको से वलोसिटी से यानिक इन लेट आएगा उसको ज्यादा टाइम लगेगा ऐसा नहीं है मैंने question number 23 में इसको बहुत अच्छे से explain किया है आप उस वीडियो को जा करके देखिए बहुत अच्छे से मैं promise कर रहा हूं आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया है कि ऐसा क्यों है ठीक है लेकिन यहां पर हम अभी प्रीकि से इसको समझेंगे नहीं यह पर भी हम करेंगे और कि यह बॉन अखरेंगे यह मालनों वारन यह बॉल है टू इसका मास है एand To is ball को टाइम लगता है टीवन है का बॉन की हैड से मैं फूर नों की हैड का सिकंग तो सिब्लिदी तो다가5S पेली नहीं है तो स्व हमारा reference point हो जाएगा हाना यह हमारा reference point हो जाएगा reference point से नीचे जब बात करेंगे तो negative लेते हैं हाना तो minus h यह 0 half acceleration due to gravity यह minus g और यह t1 का square के लिए रहे भाई साब तो t1 square is equal to कितना हो जाएगा माइनस से माइनस उड़ा होगे तो 2h upon में g ठीक है तो t1 आगया आपके पास square root of 2h upon में g similarly आप क्या करोगे मेरे भाई similarly आप second जो ball है उसके लिए भी relation लिखोगे यह हो जाएगी at is equal to यह तो 0 हो जाएगा half into minus g into t2 का square ठीक है यह minus से minus उड़ा दोगे और टीटू आपको मिलेगा square root of 2h upon में जी आप देख सकते हो t1 is equal to t2 दोनों ball को same time लगेगा यानि कि यह ना तो mass के उपर depend कर रहा ball के और ना ही इसके volume पर depend कर रहा time period ना तो mass पर depend कर रहा और ना ही volume पर depend कर रहा यह चीज़ ध्यान रखनी है और इसका सबसे बढ़िया मैंने question number 23 में जो है Morse ko balance करके बताया है forces ko balance करके बताया है कि भई exactly हो क्या नहाओ आँगा actual में क्या situation हो रही होगी यह मैंने question number 23 में बताया है forces ko balance करके बताया है कि दोनों ball को different masses की हैं उनको same time लगेगा अगर उनको हम same height और same velocity से drop करेंगे तो clear है दोनों ball को ground पर आने में same time लगेगा अगर हम दोनों ball को same time पर same velocity से और same height से drop करेंगे चाहे उनका mass difference ही clear है तो question number 29 का जो answer है, second option correct है, T1 is equal to T2, इस question में क्या कह रहा है, three different objects of mass M1, M2 and M3 are allowed to fall from rest and from the same point O, same point O से तीन object M1, M2 and M3 को fall कराया जाता है और rest से fall कराया जाता है, इसका हमले initial velocity इनकी कहा है, 0, ठीक है, along three different frictionless path, तीन जो है different frictionless path से इनको जो है fall कराया जाता है, तीन object को, the speed of the three objects on reaching the ground will be in the ratio of, हमें speed का ratio निकालना है, तीन object किती speed से ground पर पहुचेंगी, यह हमें निकालना है, मालने यह first object है, यह second object है, यह third object है, इसका mass है M1, इसका mass है M2 और इसका mass है M3, M3, इन तीन object की initial velocity 0 है मेरे भाई, और same height से फैका है, यानि कि same o point से माल लेते है, यह point o है, o points है, तीन different path में, यह first path ही हो गया है, second path और यह second path और यह third path, height same हो जाएगी tower की, tower की height से फैका है, यह बताने कि जब यह ground पर पहुचेंगे, यहां पर पहुचेंगे, तो यहां पर क्या velocity होगी, की तीनों की, यह हमें बताना है, भी आसान सवाल है, कोई दिक्कत नहीं है, तीन equation of motion होती है, एक equation of motion लगा दो, V square minus V square is equal to 2GH वाली equation लगा दो और काम खतम, initial velocity 0 है, तो यह तो खतम हो गया, V square is equal to 2GH, यहने की V is equal to square root of 2GH, ठीक है भई, यह एक general relation बन गई, अगर मैं V1 की बात करूँगा, तो यह हो जाएगा 2G और X, इसका मतलब V1 और V2 और V3 का जो ratio आएगा, 1 ratio 1, ratio 1, clear है, तो तीनों की जो velocity का ratio आएगा, 1 आएगा, तो option 3 जो है हमारा सही हो जाता है इस question का, ठीक है, इस question में pen उठाने की भी जुर्योत नहीं थी, यह क्योंकि आपको पता है, कि अगर कोई भी 2 different object, जिनका mass different है, कोई भी 3 object ले लो, 4 ले लो, कुछ भी ले लो यार, जिनका mass different है, अगर उनको same velocity से, और same height से फैका जाए, तो time same लगेगा, भाई जब same height से फैकेंगे, तो time same लगेगा, तो velocity क्या होती है distance upon time, velocity क्या होती है distance upon time, जब तीनों की height same है, time same है, velocity भी क्या होगी, same होगी, इसको solve करने की भी जरुवत नहीं थी, इसको solve करने की भी जरुवत नहीं थी, ये अपने mind में बैठा लो, मेरे भाई, तीन object हो, चार हो, कितनी भी हो, अगर mass different है, different mass के लिए, different mass के लिए, अगर सभी object को same height से फैका जाए, same height से फैका जाए, और same velocity से, चाहे वो drop करा जाए, या rest से फैका जाए, कोई दिक्कत नहीं, doesn't matter, same velocity होनी चाहिए, same height होनी चाहिए, same velocity और same height से फैका जाए, से फैका जाएगी, distance upon time, तो velocity भी क्या हो जाएगी, same हो जाएगी, हना, तो यह चीज़ आपको याद रखने है, इस question में 10 उठाने की बिजुरूत नहीं थी, कता ही नहीं थी, तो आपको यह point जरूर याद रखना है, यह सबसे important point है, same height, same velocity, different object जिनका mass different है, अगर उनको same height, same velocity से drop कराएंगे, तो जो time period होगा, कितने time में, same time में, वो ground पर पहुचेंगी, यह ध्याम रखना, और same ही velocity से ground पर पहुचेंगी, यह भी याद रखना, इस question में कह रहा है, एक particle starts from rest, एक particle rest से start करता है, that means initial velocity 0 है, its acceleration A versus time P is shown in the figure, the maximum speed of the particle will be, particle की maximum speed क्या होगी हमें बताना है, acceleration time graph आपको दिया हुआ है, अब मेरे भाई सबसे पहले तो इस graph को आप देखो, और सबसे पहले तो मेरे सवाल का जवाब दो, graph start कहां से हो रहा है, graph A से B पर start हो रहा है, या B से A की तरफ जा रहा है, थोड़ा सा दिमाग लगाओ और बताओ, comment करो आप मुझे, बताइए, A से B की तरफ जाए अगर आप या B से A की तरफ, particle जो move कर रहा है, B से A की तरफ चल रहा है या A से B की तरफ, थोड़ा सा confusing है न, तो देखो, इसको कैसे समझेंगे, particle जो है न, B से A की तरफ चल रहा है, क्योंकि आप जानते हो, time जो है कभी भी decrease नहीं होता, time जो है कभी भी decrease नहीं होता, आपके x-axis पर, इस graph में x-axis पर time दिया हुआ है, और y-axis पर acceleration दिया हुआ, तो time decrease कभी नहीं होगा, मेरे भाई, time decrease कभी नहीं होगा, यह situation कभी नहीं होगी, यह situation कभी नहीं होगी, तो graph जो है, B से A चल रहा है, एसे भी नहीं चल रहा है, यह ध्यान लखना, पहला point तो यह, दूसरा, भाई, दूसरा point मुझे यह बताओ, कि इस question में maximum speed क्यों पूछी गई है, इस question में maximum speed क्यों पूछी गई है, आप comment करिए, मुझे मुझे बताईए, maximum speed क्यों पूछी गई है, मैं आपको आंसर में बताऊंगा जरूर, कि maximum speed क्यों पूछी गई है, तो आप बताईए, मुझे maximum speed क्यों पूछी है, इस question के अंदर, हम आगे बढ़ते हैं इसमें, आपको पता है, acceleration time graph, acceleration time graph में, अगर आपको मिलता है area, acceleration time graph में, जो आपको area मिलता है, वो क्या होता है, velocity होता है, यह आपको पता है, अब velocity क्या होती है भाई, अगर मैं simple भाशा में बात करूँ, speed के साथ आप direction लिख दोगे, तो वो आपको velocity दे देती है, इसका मतलब speed क्या है मेरे भाई, magnitude है, बहुत simple भाशा में समझ रहे हैं, कोई definition नहीं, कुछ नहीं, speed क्या है, magnitude है, और इस question में speed ही पूछी गई है, इस question में speed ही पूछी गई है, तो अगर मैं magnitude निकाल लूँगा, speed का, है ना, मतलब मैं magnitude निकाल लूँगा, तो मुझे speed मिल जाएगी, कहने का मतलब यह है, और मैं magnitude कैसे निकाल लूँगा, जैसा कि मैंने बताया, ए acceleration time graph में area जो होता है, velocity के बराबर होता है, और area जो है, speed के बराबर भी होगा, अगर, ज magnitude मिल जाएगा, तो मुझे, speed मिल जाएगी, clear, तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे, मेरे भाई, speed की, सबसे पहले हम बात करेंगे, speed की, तो अब आपको पता चल गया, हमें speed कैसे निकालना है, speed हमें निकालना है, area, under, line, AB, AB तो नहीं लिखेंगे, BA, BA जो line है, इसके under में जो दे देगा, तो area कैसे निकालना है, आपको पता है, triangle बन रहा है, triangle का area क्या होता है, half into base, यह 11 हो जाएगा, half into base into height, यह 10 हो जाएगा, तो आपको मेरे भाई मिल जाएगा, 55 meter per second, 55 meter per second, जो है, speed होगी, अब, अब जो मेरा सवाल था, मैंने आप से पूछा था, कि यह maximum speed होगी क इस तीज को समझते है, इस point को समझना बहुत जरूरी है, question में maximum speed पूछी है, अगर मैं आप से बोलू, अगर मैं आप से बोलू, यह एक line draw करी गई है, अगर मैं आप से बोलू, यह line draw करी गई है, यहाँ पर जो है, यह माले ते 7 है acceleration, और यहाँ पर time 5 है, तो आप इस case में बोलेंगे कि speed कैसे निकालेंगे, आप जो है इस graph के अंडर में, मतलब इस lines के अंडर में यह graph बन रहा है, यह graph हो जाएगा, तो आप यहाँ पर जो speed निकालेंगे, यहाँ पर जो speed निकालेंगे, वो maximum speed नहीं होगी, क्यों नहीं होगी, क्योंकि इसके maximum point क्या है, y axis पर इसक का जो maximum point है और जो X-axis पर जो इसका maximum point है वो है हमारा 11-0 clear है तो आप आपको clear हो गया है कि यहाँ पर maximum speed क्यों पूछी गई है इसके अलावा 10 से नीचे जो भी point होगा और यहाँ पर 11 से नीचे जो भी point होगा अगर उस point को कंसीडर करके हम जो है स्पीड निकालेंगे तो वह maximum speed नहीं होगी वह maximum speed नहीं होगी यह द्यान लखना मेरे बाई किलियर है मतलब अगर मेरे point जो acceleration less than 10 होगा और time जो है less than 11 होगा अगर ऐसा point लेता हूं मैं तो maximum speed नहीं होगी यह द्यान लखना पहली चीज़ किलियर है अब एक और चीज़ समझते हैं अगर मैं आप से बोलू इस question में minimum speed बताओ अगर इस question मैं आप से पूछू कि minimum speed क्या होगी वह इस question में minimum speed क्या होगी आप अगर इसमें सबसे minimum point बता पाएं तो वही minimum speed निकालेंगे है तो minimum points क्या होगे भाई 00 इसका मतलब minimum speed क्या हो गई 0 clear है मेरे भाई 0 meter per second तो maximum speed क्यों पूछी गई है यह मैंने आपको बता दिया है और minimum speed होगी तो 0 है clear है और graph जो है B से A चलेगा A से B नहीं चलेगा B से A चलेगा A से भी नहीं चलेगा तो इस question का answer आ गया question number 31 का जो answer है 2 इस question में कह रहा है the variation of velocity of a particle with time moving along a straight line is illustrated in the following figure the distance travelled by the particle in 4 second is 4 seconds में यह particle कितनी distance travel करेगा यह हमें बताना है आपको पता है velocity time graph के अंदर velocity time graph के अंदर जो area होता है जो हमें area मिलेगा वो हमें क्या देता है displacement क्या देता है displacement अब इस question में तो velocity time graph तो दिया है लेकिन question में क्या पूछा है distance question में क्या पूछा है distance ठीके मेरे भाई तो थोड़ा ध्यान से सुनना है देखो अगर कोई velocity time graph माल लो यह time है यह velocity है कोई curve इस तरह से हमारा बन रहा है यह इस तरह से मालो हमारा graph बनता है तो जो मैं area निकालूंगा मालो यह यह a1 area हो गया यह a2 area यह a3 area इनको जब add करूंगा इनको जब add करूंगा तो यह मुझे क्या देंगे distance basically displacement देंगे मैं इस तरह से लिख लेता हूँ displacement देंगे अब चूटी यह इस axis के यह टाइम axis है इसके ऊपर बन रहा है क्योंकि यह complete positive side है तो यहाँ पर जो displacement होगी वो distance के equal हो जाएगी जो displacement है वो distance के equal हो जाएगी अरा लेकिन अगर graph कुछ इस तरह से बना हो बही graph कुछ इस तरह से बना हो इस तरह से तो इस case में क्या होगा हमें displacement निकालनी होगी तो क्या करेंगे यह area a1 a2 a3 और यह a4 तो हम क्या करेंगे displacement निकालनी होगी इस case में तो क्या करेंगे a1 plus a2 plus a3 उपर तो यह उपर side में positive है यह जो positive axis है इसके upward side में positive down side में negative तो यह minus a4 कर देंगे यह displacement हो जाएगी लेकिन अगर मुझे distance निकालनी होगी तो हम क्या करेंगे इस a4 को add कर देंगे a1 plus a2 plus a3 plus a4 clear है मेरे भाई तो इस question में हमें क्या निकालनी है वैसे तो velocity time graph हमें क्या देता है displacement clear है velocity time graph में हमें क्या मिलता है displacement अब चुक्कि इस case में हमें क्या मिलता है क्या निकालना है distance तो हम इस case में distance कैसे निकालेंगे यह area निकलेगा मालों यह first figure हो गई यह second यह third और यह fourth तो चार area बन गए हमारे पास तो हम क्या निकालनेंगे area निकालनेंगे सबका a1 कितना हो जागा triangle है half into 1 into height कितनी है 20 तो हमें मिल गया 10 clear है मेरे भाई 10 meter तो a2 a2 निकालेंगे एक rectangle बन रहा है यह तो 1 into 20 यह हो गया 20 a3 कितना हो जाएगा trapezium बन रहा है तो half into sum of parallel side sum of parallel side कितनी है 10 plus 20 और distance between the parallel side वो 1 है तो यह आ जाएगा मेरे भाई यह आ गया 30 और यह आ गया 15 ठीक है यह 10 20 30 और 2 से डिवाइड कर देंगे तो यह आ गया 15 similarly a4 कितना हो जाएगा मेरे भाई rectangle बन रहा है 10 into 1 तो हमें मिल गया 10 total area total area हम निकाल लेंगे total area कितना हो जाएगा a1 plus a2 plus a3 plus a4 क्योंकि सारे जो complete area है वो इस axis के upward side में बन रहा है तो total area कितना हो जाएगा 10 20 30 40 और 55 किलियर है तो 55 meter 55 meter is the correct answer तो option 2 जो है वो सही है किलियर है इस question में कह रहा है इस तरह से दिया हुआ है किसी भी विलोसिटी टाइम ग्राफ में जो जो slope होता है ना जो slope होता है यह हमें क्या देगा acceleration देगा यह हमें क्या देगा acceleration 10 10 theta मतलब slope that is equal to acceleration किलियर है तो किसी भी विलोसिटी टाइम ग्राफ में जो हमें graph मिलेगा जो line मिलेगी अगर हम उसका slope निकाल लेंगे अगर हम उसका slope निकाल लेंगे और slope क्या होता है 10 theta के बराबर और वो slope हमें क्या क्या देगा acceleration देगा किलियर है मेरे भाई यहां तक okay है अब एक चोटी सी चीज़ और समझ लेते हैं मालो कर्व आपको इस तरह से दिया हुआ है कर्व आपको इस तरह से दिया है और यह वेलोसिटी टाइम ग्राफ है इस केस में जो acceleration आएगा मालो मुझे इस पॉइंट पर acceleration निकालना है तो हम क्या करेंगे एक करेंगे जो इस पॉइंट से टेंजेंट होगी और यह लाइन जो टाइम एक्सिस के साथ जो एंगल बनाएगी थीटा इस थीटा से हम कर निकाल लेंगे 10 थीटा और यह 10 थीटा हमारा क्या होगा यही स्लोब हमारा मेरे भाई क्या कहलायेगा एक्सिलेरेशनfeld अगर मालो मैं बोलता हूं मेरे भाई यहां समझे जोप अच्छे से चिजों को ध्यान से शमझो ऑयार मालों यह a point है और यह b point है a और b point के बीच मुझे क्या निकालना है acceleration निकालना है तो मैं क्या करूँगा a or b को मिलाओंगा और इस line को extend करूँगा time access पड़ अब a and b line time access पर जो एंगल मालो alpha बनाया इसमें तो मैं क्या करूँगा프ina निकालूँगा यह creation एक्सिलरेशन देगा एक्सिलरेशन देगा एक्सिलरेशन और किसी इंस्टेंट पर जब मैं एक्सिलरेशन निकालूंगा तो वह मेरा क्यालाएगा instantaneous acceleration clear रहें यहां तक तो इसमें यह concept use होगा और with this concept हम इस question को करेंगे तो basically हमें slope का ध्यान लखना है तो अब देखो इसने बोला है कि maximum acceleration कहा होगा यह velocity और time graph है हमें यह देख लेना है time axis के साथ slope को जादा है, किस graph का जादा है मालों हम इसको ऐसा लिख लेते हैं O, A, B, C, D क्या O, A का slope जादा है A, B का slope जादा है या B, C का slope जादा है या C, D का slope जादा है तो इस तरह से देखेंगे हम यह angle हो गया और A, B तो time axis के parallel है B, C का angle यह हो जाएगा C, D का angle यह हो जाएगा clear है समझ में आ रहे हैं हमालों इसको theta 1 ले लेते है theta 2 तो 0 हो जाएगा और यह हमारा theta 3 हो जाएगा यह theta 4 हो जाएगा clear है तो theta 1 के साथ जो slope होगा वो 10 theta 1 होगा और theta 2 theta 2 तो हमारा 0 है तो 10 0 हमारा 0 हो जाएगा slope 0 होगा theta 3 के साथ जो slope होगा वो 10 theta 3 होगा किलियर है हम slope की help से ही कर देंगे देखो मैं जो है ना बहुत deep में बताता हूं किसी भी concept को आप ध्यान से समझोगे तो कोई और question भी होगा रहा वो भी हो जाएगा मेरा यहां मकसद यह निए question कराना मेरा मकसद है question के साथ आपको concept भी अच्छे से बताना ताकि इ थीटा 4 के साथ जो slope मिलेगा वो 10 theta 4 होगा किलियर है ना मेरे भाई theta 4 के साथ जो slope बनेगा वो 10 theta 4 होगा अब यहां देख लेता है देखो theta 1 जो है और ऐसा कर लेते है theta 1 और theta 2 theta 2 सबसे छोटा है क्योंकि 0 है फिर theta 3 ज्यादा है बेन थीटा theta 3 से theta 2 कम है then theta 1 और फिर theta 3 ज्यादा है उसके बाद theta 4 ज्यादा है किलियर है लेकिन यह जो theta 4 है यह above 90 है above 90 डिगरी है तो 90 डिगरी से ज्यादा की value 10 theta की negative में हो जाती है समझ रहे हो मेरी बात 10 theta 4 यह negative में होगा तो इसकी जो value आएगी वो negative में आएगी तो इन सभी में आप देख करके बता सकते हो सबसे ज्यादा बड़ी value किसकी है theta 3 की सबसे ज्यादा बड़ी value किसकी है theta 3 की that means theta theta 3 के साथ जो slope मिलेगा वो 10 theta 3 होगा यह slope ज्यादा होगा clear है ना theta 2 तो 0 है theta 1 के साथ slope जो मिलेगा 10 theta 1 की value theta 3 से कम है इसलिए यहाँ पर जो slope होगा वो कम होगा theta 3 के साथ जो slope होगा वो ज्यादा होगा और 10 theta 4 जो होगा यह negative में बन जाएगा क्योंकि greater than 90 पर greater than 90 degree पर 10 theta की कोई भी value negative हो जाती है तो इस case में theta 3 के साथ ही हमें क्या मिले होगा क्या मिलेगा maximum slope मिलेगा जब maximum slope हमें theta 3 के साथ मिलेगा तो अब आपको पता चल गया कि भाई आपको इस point B से C के बीच में क्या निकालना है acceleration बहुत आसान है अब तो बहुत आसान है B और C के बीच में velocity कितनी चेंज हुई है भाई C पर 80 velocity है चेंज इन वलोसिटी है और B पर है 20 तो चेंज इन वलोसिटी अपॉन में चेंज इन टाइम तो B से C में कितना टाइम चेंज हो रहा है वही देखो 10 सेकंड का 10 सेकंड का टाइम चेंज हो रहा है 30 सब 40 क्लियर है तो यह आ गया मेरे भाई 60 अपॉन में 10 डैट मेंस इसको कैंसल कर देंगे आ जागा इसằब सकता है यह से कितैन अब आपको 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 आसानी से यह पता चल चुका है कि घैक कूशन नमब suffer ंब जो मैक्सिमम एक्सिलरेशन है वो 6 cm cm सुरी संटी मिटर पर सेकंड स्क्रार है के लिए अगर आप से पुछा जाए रिटार्डोडेशन क्या है तो रिटार्डेशन मैंने बताया अभी कि इस ज्सकेस में स्लोप नेगेटीव होगा जिसकेस में स्लोप नेगेटीव आघीटीव अजायो जायेगा w हमें Recreation मिल जाएगा तो C से D के case में C से D के case में acceleration जो होगा वो negative होगा और negative acceleration को retardation बोलते है तो आप इसको भी आराम से निकाल सकते हो किलियर है तो question number 33 का जो answer आया question number 33 का जो answer आया fourth option सही है clear है इस question में कह रहा है a lift is going up the variation in the speed of the lift is given in the graph what is the height to which the lift takes the passenger इस question में basically एक lift है और lift जो है उपर की तरफ जा रही है तो lift की जो speed है वो vary कर रही है with respect to time तो with respect to time जो lift की speed vary कर रही है उसका जो graph है वो ये दिया हुआ है हमें ये बताना है कि जो lift है वो कितनी height तक पहुचेगी lift की हमें height बतानी है इस question को ध्यान से समझने है यार मेरे बहुत सारे छोटे भाई भेन जो है इस question को कैसे करते हैं जिनको मैं पढ़ाता हूँ वो इस question को ऐसे समझते है lift ऐसे जा रही है उपर और ये lift की velocity बढ़ती जा रही है with respect to time इसके बाद lift की velocity constant हो जाती है ये lift जा रही है जो बहुत इस तरह से सोचते हैं question को लेकिन यह question में ऐसा नहीं करना है यह नहीं सोचने यह थोड़ी दिया हुआ है तो ग्राफ दिया हुआ है velocity और time के बीच में क्या graph आया या जो lift जो चल रही थी उसका यह जो है एक graph बना देखो कैसे माल लेते हैं यह lift है accelerate होती है यानि कि इसकी velocity बढ़ती रहती है बढ़ती रहती है बढ़ती रहती है मालो इस point तक इसकी velocity बढ़ गई ऐसा माल लेते हैं यह point O है यह A point है O से A के बीच में इसकी velocity change हो जाती है यहाँ पर velocity 0 है यहाँ velocity 3.6 meter per second हो जाती है इसके बाद यह जो lift है constant velocity से ही move करती है constant velocity से move करती है constant velocity से ही move करती है तो इसका माल लग इस point पर भी इसकी velocity 3.6 meter per second होगी इसके बीच में भी इसकी velocity 3.6 meter per second ही होगी this lift की velocity इस point को माल लेते हैं B clear है तो O से A, A से B तक पहुँच गई यानि कि यह point O हो गया यह आपका A हो गया और यह आपका B हो गया अब B से फिर B से यह जो होगी lift उपर जाएगी लेकिन अब की बार इसकी velocity क्या होती है decrease होना शुरू होगी और यह maximum point पर पहुंच गई यहाँ पर इसकी velocity क्या हो जाती है 0 कि लिए रहे भाई इस question को इस तरह से समझना है ऐसा नहीं करना कि lift यहां से चली ओ लिफ्ट की velocity इंक्रीज होती है फिर लिफ्ट की velocity constant हो जाती है और फिर जो है lift जो है अपनी initial position पर आजाती है यहां तक तो बच्चे सही समझ जाते हैं लिफ्ट की जो है velocity constant होती है लेकिन इस point तक आते आते जो है बच्चे क्या सोचते है यह लिफ्ट जो है को अपनी original position पर आ गई ऐसा नहीं ऐसा दिख रहा है ना कि लिफ्ट सोरी इसकी वेलोसिटी जीरो हो गई तो इसका अपनी original पॉजिशन पर आ गई है lift अपनी original position पर आ गई है ऐसा लोग सोचते हैं तो मेरे भाई ऐसा नहीं सोचना है, इसको ऐसे समझना है, यह है इसका exact diagram, तो O से A तक जो है इसकी velocity चेंज होती है, V जो 0 से 3.6 होती है, तो इस case में इसका acceleration क्या होता है, यह हम देख सकते हैं, निकाल सकते हैं acceleration, फ़रा, ऐसे ही A से B के case में तो velocity constant है, B से C के case में इसका acceleration basically decrease हो velocity, तो इस case में negative acceleration आ जाता है, clear है ना, तो अब हमें क्या निकालना है मेरे भाई, इस case में यह निकालना है, कि जो lift की height है, maximum point तक यह height कितनी attain करी, अब height का मतलब हो गया displacement, height का मतलब हो गया displacement, कितनी displacement होई, भई velocity time graph दिया है, तीन area बनेंगे, यह first area हो गया, यह second और यह third area, त इनों के values निकाल लेंगे area की, उनको जो add कर देंगे, हमें height मिल गाएगी, बहुत आसान, clear है, तो पहले हम A1 की बात कर लेते है, A1 area कितना होगा, दूसरी बात यहां ध्यान रखो, यह जो pointer 2 हो है, यहां पर 2 second, यह कितना है, 2 second, यह ध्यान रखना है मेरे बाई, तो A1 कितन हो गया, 2 second, height कितनी हो गई, 3.6, इसका मतलब area आ गया, 3.6, area कितना आ गया, 3.6, और यह meter में आ जाएगा, clear है, A2 की बात कर लेते है, A2 क्या बन रहा है मेरे बाई, rectangle बन रहा है, तो rectangle बन रहा है, यह 2 second से कहां तक, 10 second तक, 2 second से 10 second तक, इसका मतलब 8 second, और height तो 3.6 ही रहने वाली है, clear है ना, तो इसको solve कर लेंगे, कितना हो जाएगा मेरे भाई, यह कितना हो जाएगा, 8.48, 24 और 4, 28.8 meter, clear है, similarly, A3 की निकाल लेंगे, हम area निकाल लेंगे, A3 का, कितना होगा, half into, 2 into 3.6, यह 2 से तूड़ा दो, यह भी आ गया, 3.6, इन तीनों को मेरे भाई, add कर द 0, 80, 2, 8, 2, 10, और 3, 3, 6, यानि कि 36, clear है ना, 8, 2, 10, 2, 3, 16, आ गया, तो एक यहां बचा, तो यहां गया, 36, clear है, 36 meter, तो third option इसका correct है, third option इसका correct है, clear है यहां पर, तो आपको यहां पर यह समझा है, कि जो lift का behavior, एक तरह से जो मैं बात कर रहा हूं, यहां पर, lift के behavior की बात कर है, lift किस तरह से move कर रही है, O से A तक इसकी, इसकी जो velocity increase होती है, A से B के case में इसकी velocity constant रहती है, B से C तक इसकी velocity decrease होती है, that means acceleration आता है, इसमें retardation, negative acceleration हो जाता है, clear है, तो यह behavior है lift का, ना कि यह मत समझ लेना, lift यहां से यहां गई, A से B पर गई, B से जब C पर आई, तो lift अप है, the displacement time graph of moving particle is shown below, एक particle का displacement time graph दिया हुआ है, आपको यह दिया है, इस question में यह बताना है, कि instantaneous velocity of the particle is negative at the point, his point पर instantaneous velocity particle की negative होगी, यह हमें बताना है, तो इस question को कैसे करना है, देखो भाई question आप कर लोगे, मेरे प्यारे छोटे भाई बैन, आप लोग बहुत intelligent है, इस question को राम से कर लोगे, लेकिन मैं आपको यहां पर concept दूँगा, ताकि इसके बाद कोई और question भी होगा, तो समझ में आ जाएगा, तो ध्यान रखो, सबसे पहला point तो यह, कि graph के जितने भी questions, graph के जितने भी questions आप motion in a straight line में पढ़ोगे, 80 to 90% जो questions है न, 80 to 90% वो सारे के सारे questions slope से ही हो जाते हैं, अगर आपको slope पता है, तो slope से ही 80 to 90% जो questions है न, slope से ही हो जाएंगे, कुछ नहीं करना, slope देख लेना है बस, ठीक है, तो हम यहां पर slope ही देखें, और slope से ही questions, इस question को attach करेंगे, तो आपको पता है displacement time graph पर, displacement time graph पर, अगर आपको कोई भी curve दिया है, या कोई भी point दिया है, तो हमें, क्या मिलती है, velocity निकालते हैं, और velocity जो होगी, या तो average velocity या फिर instantaneous velocity, clear है, तो मालो हमें ये graph दिया हुआ है, ये graph हमें मिला, एक particle का, हमने बोला इस point पर हमें क्या निकालनी है, इसकी velocity निकालनी है, इस particle, एक particle की, इस point पर velocity निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, एक tangent रो करेंगे, इस point से, और वो tangent time axis पर कुछ angle बनाएगी, मालो theta, ठीक है, तो जो slope होगा, इस case में, जो slope होगा, वो होगा 10 theta, यही जो slope होगा, ये होगा, instantaneous होता, अगर ये velocity time graph होता है, तो हमें क्या मिलता है, instantaneous acceleration, clear हो ना भाई साब, अब, मालो मैंने बोला, इस point और, इस point के बीच में, ये point A ले लेते हैं, और ये point B ले लेते हैं, A और B के बीच में, हमें क्या निकालनी है, velocity निकालनी है, तो हम क्या करेंगे, और B point को मिलाएंग ये, ये मिला दिया मेरे भाई, A और B point को मिलाएंगा, और इसका extend करेंगा, और time axis पर ये line angle बनाएगी, मालो ये angle alpha बनाती है, तो इस case में, मेरे भाई, क्या बनेगा, slope मिलेगा, 10 alpha, क्या मिला, 10 alpha, और यही slope, इस case में, क्या कलाएगा, average velocity, clear है, मेरे भाई, ये होगा, average velocity, है तब ही तो हम करेंगे, velocity, sorry, position of particle at B, minus position of particle at A, upon में time B, minus time A, तो इस सरा से हम कर सकते हैं, तो यही हमारा क्या होता है, average velocity, क्या होती है, ये average velocity, हाला कि question में हमें क्या निकालनी है, instantaneous velocity, question में हमें क्या निकालनी है, मेरे वाई, instantaneous velocity, तो हम instantaneous velocity के लिए simple क्या देखेंगे, slope देखेंग तो चलो स्टार्ट करते हैं भई सी पॉइंट पर देखने स्लोप क्या होगा मालो यह हमारा टाइम एक्सिस है देखो यार मैं बहुत प्यार से समझाता हूं मख्षन की तरह समझाता हूं ताकि कोई एक ऐसा बच्चा भी होगा जिसको जिसने यह टॉपिक पढ़ा भी नहीं ह होगा उसको भी समझ में आएगा उसको कहीं फियोरी पढ़ने की विजुरत नहीं है सिर्फ कोश्चन देख करके फियोरी ऑटमेटिकली उसे समझ में आने लगेगी किलिए रहे तो जैसा मक्खन है ना मक्खन की तरह समझाऊंगा कॉंसेट बस ध्यान से समझो तो सी करेंगे और वो टैंजेन जो है का है क्या बनाएगा अंगल बनाएगी बहुत यह बनादिया एंगल ठीक है similarly डीपर डीपर निकालने हैं सेयंट्रिनिस वलोषीटी तो और रहं रहिए तो टैम एक्सिस पर कोई एंगल बनारी नहीं ही है similarly हम क्या करेंगे यह पर बात करेंगे तो इसे एक ठेंजन टू करेंगे और वह time axis पर एक angle बनाएगी, F की बात करेंगустить, तो F के लिए भी एक angle बनेगा TIME axis पर, ये tangent रो तीपे, थिक है, माले नो ये theta 1 ले लेते है, ये theta 2 ले ले लेते है, इसको theta 3 ले ले लेते हैं और ये theta 4 ले लेते हैं, Clear है मेरे भाई, तो अब यहां देख लो यार किसका स्लोप जो है जिसका स्लोप क्या बोल रहा है देंसेंट वेलोसिटी पार्टिकल बॉलोसिटी अगर यह थीटा अगर यह थीटा 90 से ज्यादा हो जाएगा अगर यह थीटा 90 से ज्यादा होगा तो जो थीटा 90 से ज्यादा होगा हमारा उस केस में यह जो 10 होता है यह आपने पड़ा है मैथ्स में यह क्या हो जाता है यह बिल्कुल ऐसे ही है मेरे भाई आफ्तर स्कूल टू कॉलेज ए एस टी सी इसमें all positive साइन वाले positive साइन 90 प्लस थीटा तो इस इस में मिलेगा यह पर इसमें जो 10 वाला जो केस होगा 10 90 फ्लस थीटा यह क्या होगा negative हो जाएगा इस केस में तो जब आपको यहाँ पर स्लोप negative मिलेगा मेरे भाई तो इस केस में आपको जो velocity मिलेगी वो कैसे मिलेगी हुआ कि लिए कmost valid नगेतिक में के स्लोप पसिटीव है तो वर्ली पॉजिटिव इस केस में पायल य टाइम एकसिस के लिए तो एंगल जीरो है तो स्लोप भी क्या होग स्केस में 0 可愛 ध्यूस्केस में इन स्टीख क्या सब्सक्राइब तो अब इसके जैसा अगर कोई और कोश्चन आता है जहां पर आपको ग्राफ में कहीं पूछ लिया जाता है कि बहुत मैक्सिमम वेलोसिटी कहां होगी और जीरो वेलोसिटी कहां होगी तो आप अराम से निकाल सकते हो सब्सक्राइब तो मैं आपको बोल रहा हूं कि 80-90 परसेंट जो क्वेश्चन सोंगे न वो स्लोप से हो जाएंगे इन इस्टेट लाइन के ल्यान डखना तो इस कुश्चन का जो आंसर है भाई क्या है ई पोर्फ ऑप्शन करेक्ट है इस कुश्चन में कह रहा है विच ओफ दा फॉलविंग ग्राफ रिप्रेजेंट्स दी यूनिपॉर्म मोशन इन चार ग्राफ में कौन सा ग्राफ जाए uniform motion को represent करता है और graph जहें आपको displacement time graph दिये हुए है सबसे पहले तो हम यह समझते है uniform motion क्या है आप बता uniform motion क्या है comment करो मुझे आप बताइए uniform motion क्या है उसके बाद बताइए uniformly accelerated motion uniformly accelerated motion क्या difference है इन दोनों चीजों में दोनों जो words हैं दोनों statement है उसमें क्या difference है uniformly accelerated motion आप बता सकते हैं क्या difference है comment करिए आप मुझे बताइए तो देखे uniform motion वो motion है जिसके अंदर velocity constant होगी जब velocity constant होगी तो motion कैसा होगा uniform motion uniformly accelerated motion का मतलब है जब acceleration constant होगा जब acceleration constant होगा तो उस case में जो motion होगा वो uniformly accelerated motion होगा clear है तो uniformly accelerated motion के अंदर acceleration constant होगा इस words से confuse मत हो जाना मेरे भाई accelerated इस words से confuse मत हो जाना uniformly accelerated का मतलब है जो acceleration है वो constant है और velocity जो है constant rate से increase कर रही है तभी तो acceleration constant होगा किलियर है ना velocity increase कर रही है लेकिन constant rate से constant rate से velocity increase कर रही है इसका मतलब acceleration क्या हो जाएगा constant हो जाएगा किलियर है मेरे भाई यह दो टर्म सोज्ञ में आ गई है अब भाई question को देखते है displacement time graph दिया हुआ है और हमें यह बताना है कि uniform motion किस graph का होगा आपको पता है displacement time graph में अगर मुझे velocity बतानी है तो मैं किस से बताता हूँ slope से displacement time graph में अगर मुझे velocity बतानी है तो मैं किस physical quantity से बताता हूँ slope से very good किस से बताते हैं slope से तो slope से बताते हैं तो इन सभी चीजों में इन सभी graph में हम ये देखेंगे कि किस case में slope जो है constant होगा जिस case में slope constant होगा उसी case की जो velocity होगी वो constant होगी और जिस case की velocity constant होगी जिस graph में velocity constant होगी वही graph uniform motion को represent करेगा किलियर है ना मेरे भाई uniform motion कौन represent करेगा जिसकी velocity constant होगी और velocity किस graph की constant होगी जिसका slope constant होगा हाले है बहुत बढ़ीर आप सकते हो भाइव पहले देखो नास सेकंड की बात करते हैं इस पॉंक पर आपने वलोसिटी निंखाली तो यह थी इस क्वाइबर वार्शाटी का लें तो तो हम टेंजन रो करेंगे तो यह वेलोसिटी आएगी यह स्लोप बनेगा यहां पर यह स्लोप बनेगा यह कहीं आगे जाके बनेगा तो देखो स्लोप हर पर चेंज हो रहा है इसका मतलब velocity constant नहीं है इसका मतलब इस यहां से यहां इसका मालो A से B तक velocity constant होगी लेकिन B से C क्या यार ये तो फिर वलोसाटीड डिक्रीज हो रही है क्योंकि स्लोप नेगिटिव हो जाए है इस केस में तो यह भी हमारा केस नहीं बनने वाला क्योंकि इस केस में फ्रहले इंक्रीज ओर रहा दिक्रीज हो रही है क्लियर है इसकेस में देख लेते हैं इस case में slope जो है zero बन रहा है क्योंकि यह जो कर्व है time के साथ parallel है जब time के साथ parallel है तो slope क्या होगा इस case में zero तो इस case में जब slope zero होगा तो velocity क्या होगी zero velocity कुछ नहीं होगी यह rest में है यह बोड़ी इस केस में object rest में है तो first की बात करते हैं मेरे भाई यहां देखो इस line को आगे पीछे draw कर दो और यह angle बनेगा theta यहां पर मिलेगा आपको 10 theta यह 10 theta हमारा किसके बराबर होगा slope के और यह slope देखो इस line पर हमेशा क्या है सेम है सेम है सेम है इसका मतलब क्या है constant है constant इसका मेलोब velocity क्या है constant है constant है मेरे बाई clear है तो इस case में velocity constant है uniform motion को कौन सा graph represent कर रहा है first वाला clear है इस question में कह रहा है a ball is dropped vertically from a height d above the ground एक ball जो है उसको height d से drop किया गया है vertically clear है height d जो है ground से height d पर से एक ball को vertically drop किया गया है clear है यहां तक it hits the ground यह ball ground को hit करती है and bounces up vertically hit करने के बाद bounces bounces up होती है यानि कि दोबारा से उचलती है और vertically उचलती है कितनी height तक d upon 2 यानि कि d by 2 height तक दोबारा से यह ball उचलती है neglect subsequent motion and air resistance इसके बाद के सभी motion neglect कर देते हैं बहीं ऐसा नहीं है कि d by 2 के बाद ball तो आएगी आएगी नीचे लेकिन हमने उसको neglect कर दिया question में बोला है उसको neglect कर दिया और air के resistance को समझेंगे भाई माल लेते हैं यह height d थे d से यानि कि ground यह ground है पर जब ball ground को touch करेगी मैं यहाँ पर velocity v निकाल लेता हूं किसी तरह से velocity v निकाल लेता हूं तो मेरा काम आसान हो जाएगा देखो कैसे v square minus u square is equal to 2 into g into d भाई height आती है नहीं आप पर 2 g h पर d d height हो गई इस case में initial velocity 0 तो आपको मिला v square is equal to 2 g d 2 g d हरा तो v क्या हो गया square root of 2 g d इसका मतलब क्या है इन दो equation से आपको क्या पता चल रहा है इसका मतलब यह है कि velocity और d distance इनके बीच में जो relation है जो कर वाएगा वो कैसा आएगा पैरा बोला कैसा कर वाएगा पैरा बोला कैसा कर वाएगा पैरा बोला कैसा नहीं तो देखो option में state line किसमें third option में reject clear है third option तो होगा ही नहीं अब question में बोला है कि vertically drop करी गई है यह बोलते इसका है जब bounce होने से पहले जब इसे vertically drop किया गया हाइट से तो इसने कितनी distance कवर करी डी किलियर है और initial velocity 0 होनी चाहिए देखो भाई यह arrow बन रही है इस तरह से और यहां पर initial velocity की कोई value है initial velocity 0 नहीं है तो और डी distance कवर करेगी यानिकि डी height कवर करेगी तो इसका वाला यह option भी नहीं होगा क्यों क्योंकि initial velocity क्या होनी दिक जिरो ओब का दूसरा उप्शन भी उठ गया अब हैं पाइट पहले ऑप्शं में और चोथे option में चोथे option की बात पर इस point पर देखो मेरे भाई इस point पर और और पॉइंट पर देखते हैं इस पॉइंट पर वलोसिटी क्या है इस पॉइंट पर वलोसिटी क्या है नेगिटिव इस पॉइंट पर वलोसिटी क्या है मेरे भाई नेगिटिव यहां से देखो बहुत वलोसिटी नेगिटिव है लेकिन इनीशल वलोसिटी क्या हो होनी चाहिए जहीं कि यह उप्षन को देड़ दिया समझ रहो ना हमने की हैल से इसको कर डाला तो हमारा जो है फॉस्ट और सहीर अब इसके पीछे के जो है ना कॉंसेट को भी समझ लो यार देखो इनिशियल वलोसिटी जीरो बहुत बढ़िया यहां पर वलोसिटी की वैल्यू जीरो होग हरा अब यह बॉल जो है नीचे जाएगी नीचे जाएगी तो देखो नेगेटीव दैशियल वलोसिटी हरा देखो हम इस तरह से करते से ना यह रख्रेंस पोइंट माल लेते हैं इस केस में यह रख्रेंस पॉंवार डारेक्शन में में जो मौशन होगा और और देखो x point माल लेते हैं और यह हमारा x point है यह हमारा x point है ground को just touch करने से पहले इसकी velocity क्या होगी यहाँ पर यह velocity होगी clear है अब यह ball जो है ground से टकराएगी और bounce back करेगी जब यह bounce back करेगी तो इसकी direction यह हो जाएगी इसका मतलब इसकी velocity भी इस direction में हो जाएगी और यह कहां तक उचलेगी मेरे भाई d by 2 तक उचलेगी यह ball अब यह ball जब ground से hit करके ground से bounce back करके यह ball उपर उचलेगी यह कहां तक उचलेगी मेरे भाई d by 2 तक उचलेगी clear है तो इस case में velocity की direction क्या हो गई अगर मैं यहाँ पर अब reference point इसको माल लेता हूँ तो देखो न वेक्टर किदर बन रहा है अप वर डारेक्टन में इसका वलोसिटी क्या हो गई positive वलोसिटी क्या हो गई positive भाई देखो आंसर तो बहुत पहले निकाल चुके मेरे भाई ध्यान रखना मैं तो यहाँ पर concept बता रहा हूं इस question का की जो first option कैसे आया तो वलोसिटी positive हो गई तो देखो भाई यह वलोसिटी हो गई अब इसकी यह वलोसिटी हो गई देखो आप मुझसे पूछो गए यहाँ पर negative velocity और यह आप यह वलोसिटी कम है बहुत बढ़िया बिलकुल घए कुछ ना कुछ लॉस होगा velocity का हाना आप ये क्लीजन वाले चेटर में पढ़ेंगे हम जिसमें इलास्य क्लीजन और इन इलास्टिक पढ़ते हैं वहां पर पढ़ते हैं यह सारी चीजे तो कुछ न कुछ वेलोसिटी की वेल्यू कम हो जाएगी लेकिन वेलोसिटी की वेल्यू पॉजिटिव हो जाएगी यह तो किलियर है अब यह कहां तक उचलेगी मेरे भाई यह बॉल डी बाई टू हाइट तक उचलेगी और यह जो वेल्यू हो यहां से यहां तक यह डी बाई टू है यह क्या ह टी बाइ टू और यहां पर जब slight मेरे बाइट और Caesar पर तक जाएगी तो यह मेरे फाय privacy फिर्वोह फैसके से जाएगी आसेमट से किया बहुत बड़िया से हो गया इस नहीं हो गया यहां पर इनीशल वलोसिटी की कुछ ना कुछ value है, इसलिए eliminate हो गया, जबकि initial velocity 0 होनी चाहिए, यहाँ पर initial velocity की value कुछ ना कुछ है negative में, तो यह भी इसलिए 0 हो गया, इसलिए यह option भी eliminate हो गया, लेकिन इस case में सारे जो हमारे concept हैं, सारे concept fit बैठ रहे हैं, तो इसलिए हमारा first option जो है, वो correct है, clear है, इस question में कह रहा है, एक ball is thrown vertically upward, एक ball है, उसको vertically upward throw किया गया है, which of the following plot, represent the speed time graph, remember, it is asking speed time graph, not velocity time graph, यह आप मुझे बताओ velocity time graph कैसा होगा इस case में, आप मुझे बताओ velocity time graph कैसा होगा, comment करके बताओ मुझे, तो इस question में speed time graph पूछा है, of the ball during its height, if the air resistance is not ignored, इस case में यह भी important point है, air के resistance को ignore नहीं किया गया है, air resistance is not ignored, तो आपके पास दो चीज़े हैं, एक तो velocity time graph, आप comment में मुझे बताओ यह कैसा होगा, air resistance को अगर ignore नहीं करेंगे, तो क्या बोलना चाहरा है कि air resistance का मतलब क्या ही है, आप मुझे comment में बताओ यह, what is the meaning of air resistance, ठीक है, इस question को करने के लिए, मैं चाहूं तो इस question को तुरंच कर दू, लेकिन मेरा main motive यह, मेरे थोटे भाई-बैन जो है, मैं उनको concept अच्छे से बताना चाहता हूं, एक बार concept आ गया, concept समझ में आ गया, तो question एकदम धूमें के तरह उड़ेगा, clear है, तो देखो भाई concept समझेंगे पहले, कुछ points है इसमें, वो ध्यान रखने है, उन points को समझेंगे, क्या points है, वो समझते हैं, देखो, एक ball है, इसको vertically upward throw किया गया है, यह ball है, इस ball को vertically upward throw किया गया है, मालो vertically upward throw किया, और यह इस height पर ball पहुंच जाती है, जब ball इस height पर पहुंच जाएगी, यहाँ पर इस ball की velocity क्या हो जाएगी, 0, clear है, यह height हो गई है, इस ball को कुछ initial velocity से फैंका था, कुछ initial velocity से फैंका था, और maximum height पर इसकी velocity क्या हो गई, 0, यहाँ पर इसकी velocity 0 हो गई, अब यह ball जो है, वापिस नीचे आती है, यह ball जो है, मेरे भाई वापिस नीचे आती है, clear है, यह फिर ground पर आएगी, तो पहले ball upward motion में जाती है, फिर यह downward motion में, that means, यह upward motion हो गया, और यह हमारा downward motion हो गया, clear है मेरे भाई, यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है, पहला तो यह, डूसरा, मैं आपसे बोलता हूँ कि हम जो है, पहले air के resistance को neglect कर देते हैं, हम जो है, air के resistance को पहले neglect कर देते हैं, और उस case में कैसा graph बनेगा, यह हम समझते question में speed time graph पूछा है, जहां रखना speed time graph, velocity time graph का आप मुझे comment में बताओ, कैसा होगा, clear है, हम speed time graph की बात करेंगे, speed time graph की बात करेंगे, तो speed time graph कैसा होगा, हमने क्या किया, air के resistance को neglect कर दिया, हम क्या करेंगे, air resistance neglected, जब air के resistance को neglect कर दिया, तो मेरे भाई इसमें क्या होगा, air के resistance को neglect करेंगे, तो हमने कुछ initial velocity से फेका, तो माल लेते हैं, इस point पर, यहां पर velocity की बात हो रही है, अगर मैं magnitude की बात करूँग, तो speed, ज्यान डखना, तो यहां पर हमने किसी velocity से फेका, यानि कि इसकी speed थी ball क इस ball को कुछ speed से हमने upward motion में throw किया, vertically throw किया, इसके बाद इसकी velocity 0 हो जाती है, तो velocity 0 कैसे होगी, इस तरह से होगी, यह state line क्यों हो आई, यह अभी मैं बताँगा, ध्यान डखने वाला point है, तो पहले velocity V थी, यहां पर velocity क्या हो गई, मेरे भाई, 0, यहां velocity क्या हो गई, 0, इसक इसके बाद यह ball bounce back होती है, यहां से वापीस आती है, इस height से ball वापीस आएगी, अब यहां पर 0, अब जब यह ground पर वापीस आएगी, तो जब ग्राउंड पर पहुंचेगी, तो यहां पर इसकी velocity बढ़ती चले जाएगी, maximum हो जाएगी, तो यहां पर इस तरह से बन जाए लेकिन मैं फिर भी बता देता हूँ, अगर velocity की बात होती, तो यह graph कैसे बन जाता, यह इस तरह से बन जाता, यह graph इस तरह से बन जाता, इस तरह से आगे, बिल्कुल इसका जो है mirror image, इसका जो है mirror image बन जाता ध्यान लखना, तो अगर यह velocity time की बात होती, velocity time graph होता, तो यह graph आगे इधर बनता यह उपर नहीं बनता इस साइड में बनता नेगिटिव साइड में किलियर है मेरे भाई आपने कमेंड नहीं किया मैंने आपको आंसर बता दिया कोई बात करते हैं पहला पॉइंट तो यह प्रोसेस था इसका बॉल किस तरह से आप बढ़ गई डूसरे केस म का किलियर है मैंने आपको चार कॉंसरे neces Land बता दिये किए तक के है अब कि कि अब कि तैंस Neglect नहीं होगा ड़ना तो क्या होगा पहले तो दो को समझते हैं और के resistance को समझते हैं बही मान लो यह बाल है इस ठीक है यह बॉल अपवर्ड मोशन में जा रही है हमने बॉल को जो ग्राउंड से फैंकते और यह बॉपर की तरफ जा रही है एर का resistance क्या होगा ना एर का हो गरहा है और यह हवा दो हो जाएगी इस केस में इसका जो डीछेंच का उगा वह यह रखें लगे और यह जो और यह जो पोलते हैं और मैं और यह पार जाई और my pre की यह हो अघाया है तो ध्यान रखना किसे लग रहा है बैसिकली जिसzenie इस direction में वेट है उसी direction में ड्रैग है और motion किस direction में हो रहा है इस direction में clear है मेरे भाई यहां तक तो okay है अब अब क्या होगा जब यह ball ऊपर से नीचे आएगी हाना maximum height पल चली गई अब यह ball नीचे आएगी इसका डाअ यहां बना लेते हैं जगाना होने के कारण हम यहां बना लेते हैं मेरे भाई कि अब यहां आ दिख्ते हैं बॉल अब नीचे आ रही है यह ball नीचे आएगी ball का motion यह होगा ओताई बाल का मोशन ही होगा और बॉल का वेट भी से डायेक्चन भ सब्सक्राइब लेकिन अब की बाल जो ड्रैग है ड्रैग तो इसको अपोज करेगा इसके मोशन को तो हवा जोग इसको इस से काट की भी जाएगी पीछे की तरह यह ड्रEG होगा इस whiskey स्या in यह ड्रEenne यह ड्रEG होगा तो यह downward motion की बात हो रहे है यहाँ अर यह थी upward motion की बात यहां यहां पर ओके यहां तक तो clear रहे हैं तो कोई दिक्कत तो है नहीं ठीक है न अब हम इसका graph देखेंगे ऑप देखो इस point पर velocity क्या थी V थी और इस point पर velocity क्या है 0 इस point पर velocity क्या है 0 देखो भाई जब ये जो ball है उपर जाएगी जब ये ball उपर जाएगी color change कर लेते हैं जब ये ball उपर जाएगी यहाँ समझते हैं जब ये ball उपर जाएगी तो देखो ये mg और ये ड्रेग, दोनों क्या लग रहे हैं, डोनों सेम डार्एक्षन में लग रहे हूं, अलब दोनों जो हैं, इस ball के motion को oppose कर रहे हैं, तो basically क्या होगा ना, ये ball maximum height पर, जब ये maximum height पर यहा ना जाते हूए, ये ball के ये इदर इस साइड में जा चरके क्योंकि अब कीबारं जब विदाउट ट्रैक्ष था तो ये बॉल की सपूल की सब्सक्राइब बॉसकर श्कृर्ण कर एक्षपॉर्ट कर सब्सक्राइब ना उसको कौन सपोर्ट कर रहा है जब इसका यह अब इस हाइट पर ना जाकर के कुछ पहले ही यह बॉल जो है रुक जाएगी कुछ इस हाइट पर जाकर के रुक जाएगी इसका मतलब क्या हुआ इस बॉल को यहां से यहां तक जाने में जो टाइम लग रहा था मालो टी टाइम लग रहा था अब यहां तक पहुंचने म पर इसकी velocity क्या हो जाएगी जीरो और इसकी velocity जीरो होगी इस point पर क्यों क्योंकि time थोड़ा सा कम लगेगा क्योंकि यह पहले ही जो है अपना दम तोड़ देगी यह ball पहले तो इसके उपर सिर्फ weight लग रहा था mg लग रहा था अब इस weight को किसने support कर दिया drag ने तो अब यह ball व वैलोसिटी कम सीजा रहे है किलिए रहे हैं अब बात करते धैं upward जब ये ball जैने जा रहे है तो इसbt Id is और इसका ड्रैग इसको अपोज कर रहा है इसका ड्रैग इसको अपोज कर रहा है यहां पर इसका ड्रैग क्या है अगर यह ड्रैग नहीं होता तो क्या होता simple यह ball यहां से आती और यह ball जो है नीचे आ रही थी simple यही हो रहा था लेकिन अब इस case में यह drag इसको oppose कर रहा है जब यह drag इसको oppose करेगा तो ground पर आने में एक तरह से इसको क्या लगेगा? कम टाइम लगेगा ground पर आने में सोरी ज्यादा time लगेगा ground पर आने में इसको ज्यादा time लगेगा तो ये graph जो है यहां से यह इस तरह से चलेगा जाएगा पैराबोला बनेगा ध्यान रखना यह क्या देगा graph इस तरह से चलेगा ठीक है मेरे भाई तो इस case में भी इसकी velocity क्या हो जाएगी decrease हो जाएगी इसके इसमें भी velocity decrease हो जाएगी पहले सकी velocity यह होती without drag जो है जब यह ड्रैग नहीं था तो इसकी velocity जो भी आती वह इस करके according आती जो स्पीड आती सोरी स्पीड की बात हो रही है यहां पर ते स्पीड ही आती लेकिन यहां पर drag आ गया इस ड्रैग ने इसके motion को रोकना शुरू किया जब यह down आ रही थी बाल तो इसको रोकने वाला कोई नहीं था जबकि इसको mg सपोर्ट कर रहा था तो यह बाल बहुत जल्दी से नीचे आती यानि कि time कम लगता ध्यान रखो समझो चीजों को थोड़ा सा imagine करो जब बाल नीचे आ रही थी तो इस case में कोई ड्रैग नहीं लग रहा था माल लेते हैं जब ड्रैग नहीं लग रहा था तो इसके उपर जो टाइम लग रहा था इस ball को नीचे आने को ग्राउंड पर आने में थोड़ा ज़्यादा वक्त लगा इसलिए यह क्राफ ग्राफ जो इस तरह से आगे की दरफ पहुंच गया क्लियर है तो इस इस तरह से बनेगा पैरा बोला बनेगा ठीक है यह क्या होगा पैरा बोला बनेगा एक तरह से स्टेट लाइन नहीं बनेगा क्योंकि लॉसस आगे ना तो पैरा बोला बनेगा अब आप बता सकते यार कौन सा ओप्शन सही है अब तो बता दो मेरे भाई इतने अच्छे से स तो द्यान रखना यह स्पीड टाइम ग्राफ था मैंने इसमें बहुत सारे बता दिये बहुत अच्छे इस तरह से मूव करेगी दूसरा एर के डिस्टेंस को नगलक्त नहीं करेंग तो ग्राफ कैसा बनेगा फिर मैंने यह बताया आपको कि अगर यह जो है वलोसिटी टाइम ग्राफ होगा तो किस तरह से बनेगा इसके बाद मैंने आपको एर के रिजिस्टेंस का कॉंसेप्ट बताया यहां पर जो ड्रैग होता है उसी को बोलते है एर रिजिस्टेंस यह ड्रैग लगेगा और इसके बाद यह बताया आपको कि जब एर का रिजिस्टेंस को नेगल में आ गया होगा तो 38 जो question है इसका option जो 4 वो सही है clear है इस question में कह रहा है which graph represents the uniform acceleration कौन सा graph जो uniform acceleration को represent करता है यह बताना है यूनिफॉर्म acceleration का मतलब क्या है पहलो तो यह समझते हैं uniform acceleration मेरे भाई uniform acceleration का मतलब है acceleration की value constant होगी यूनिफॉर्म acceleration का मतलब है acceleration की value क्या होगी constant clear है तो acceleration की जो value constant होती है तो आपने uniformly accelerated motion में तीन equation पढ़िये है v is equal to u plus at and s is equal to ut plus half at square v square minus u square that is equal to 2gh equation पढ़िये आपने तीन equation बही हमारे लिए इन तीन equation में से कौन सी equation ज्यादा suitable है यह बताने के लिए कि कौन सा graph uniform acceleration का है इन सभी equations के अंदर acceleration की value constant है clear है इन सभी equation में acceleration की value constant है मेरे वाई ध्यान रखना तभी तो यह बनाएंगे तो acceleration constant होगा इस तरह से हमें ग्राफ मिलेगा इस case में acceleration की value क्या होगी constant लेकिन यह velocity time graph है यह कौन सा graph है velocity time graph हमारे options में क्या दिया हुआ displacement time graph displacement time टाइम ग्राफ क्यान रखना मेरे भाई क्या दिया है डिस्प्लेस्मेंट टाइम ग्राफ तो भाई सेकेंड एक्वेशन की बात कर लेते हैं s is equal to ut plus half a t square a t square लगा दो तो initial velocity 0 है तो यह term 0 हो गई s is equal to half a t square भाई distance displacement और time के बीच में ग्राफ बन रहा है और acceleration के हमारा constant है very good हमें displacement मिल गया time मिल गया दोनों के बीच में ग्राफ मिल गया तो कैसा graph होना चाहिए देखो s की power 1 है t की power 2 है इसका मतलब कैसा होना चाहिए यह पैराबोला होना चाहिए भाई displacement time graph में कौन सा curve बनेगा पैराबोला तो यह पैराबोला नहीं है स्टेट लाइन है यह स्टेट लाइन है भाई इस case में और इस case में फस गये हम कहां फस गये option 1 और option 2 में फस गये यहाँ देखेंगे तो यहां velocity क्या हो जाएगी 0 इसका अवला इसकी वेलोसिटी क्या रही है वेलोसिटी क्या हो रही है है ? लेकिन हम्हें कौन सा case देखना है Uniformly Accelerated motion यानी कि Velocity Increase होने चाहिए बंके यहकर बनते है जब विलोसिती से में एक्सिलोरियुक्त बढ़ते सब्सक्राइखैंब बढ़ता जा रहा है इसका मतलब velocity बढ़ती जा रही है velocity बढ़ती जा रही है कंशलेरेशन के इस का मेरे भाई तो इसका मतलब uniform acceleration डिस्टेंस या displacement ताइम ग्रास में यह जो ऑप्शन 1 का जो ग्राफ क्यों सी इस कर रहा है तो 39 का जो option है first यह option correct है इस question में क्या कह रहा है the graph shows position as a function of time for two trains running on parallel track दो train parallel track पर run कर रहे हैं उन दोनों train का position time graph दिया हुआ है यानि कि position जो है time का function है clear position जो है time का function है और उन दोनों के बीच में graph दिया गया है graph आपको यह दिया है which one of the following statement is true दोनों में से कौन सा statement जो है correct है यह हमें बताना है देखो मेरे भाई मेरे प्यारे चोटे चोटे बाईयों बहनों मैंने आपको यह चीज़ बताई है बहुत अच्छे से 80 to 90 percent जो question है न ग्राफ के 80 to 90 percent ग्राफ के question slope से ही हो जाते हैं अगर आपको slope का concept पता है तो 80 to 90 percent questions आपके slope से ही हो जाएंगे जैसा कि आपको पता है अगर मैं acceleration की बात करूगा velocity time graph में अगर मैं velocity time graph में acceleration की बात करूँगा तो acceleration क्या होगा dv by dt और यह dv by dt जो होगा हमें slope बता देगा और यही slope किसके ब्राबर होगा acceleration के अगर displacement time graph की बात करूँगा या फिर position time graph की तो इसी भी point पर अगर मुझे पता चल जाए तो मुझे उस point पर क्या मिल जाएगी velocity मिल जाएगी तो velocity क्या होगा dx upon dt समझिवा गया तो यहानि कि जो slope का concept वह ब्रह्मास्तर है motion in a straight line के graph के questions को attempt करने के लिए ब्रह्मास्त्र है द्यान रखो अब इस ब्रह्मास्त्र को हम इस question में छोड़ने वाले पहले first option पढ़ेंगे हम first option क्या कहता है at time TB TB time पर both trains have the same velocity अगर मैं बी ट्रेन की बात करूं इस point पर तो मुझे टेंजेंट इस तरह से ड्रो करना पड़ेगा कि आधे आधे बच्चे तो यहीं खबर आजाएंगे समझ महीं नहीं आएगा वह सोचेंगे भाई same velocity होगी क्योंकि दोनों से position same time same तो लगेगा बच्चों को कि भाई velocity same होगी लेकिन velocity same नहीं होगी देख लो मैंने बताया ना भी position time graph में अगर आपको velocity बतानी है तो उस point पर tangent रो कर दो और time axis पर वह कहीं न कहीं कुछ एंगल बना रहा होगा आप यह एंगल कहीं दूर जाकर के बन रहा हो सब्सक्राइब इस स्लोप कर बन रहा होiane है तो इसा का स्लोप हो और स्लोबewी एस लोब होगिया और मेरे बाइद जब दोनों के बंःट हैं तो दोनों की बंवलोसिटी रहोगे और प्रक्रीज लेंगे depth वही तो फ्रस्ट आप्शन तो कटाहीं नहीं धूगा प्षक्ड बात करते हैं both trains have the same velocity at some time after TB, TB के बाद, TB के बाद, TB टाइम के बाद अगर हम बात करें इस जगह पर, यानि इस टाइम के बाद की बात करें, तो दोनों train की velocity किसी एक point पर same होगी, भाई देखो इसका तो slope यह है, और इसका slope तो हमेशा यह कहीं पर यह इस type से बन रहा है, तो slope different है, दोनों के slope different है, A और B के slope different है, इसका मतलब यह option भी गलत है, slope same हो जाएगा, तो velocity same हो जाएगी, यह ध्यान लखना, third option की बात करते है, both train have the same velocity at some time before TB, अब की बाद, TB से पहले की बात कर रहे है, TB से पहले, किसी एक point पर, दोनों का जो slope है, वो same होगा, तो उस point पर velocity same होगी, बहुत एक point पर, जो point जो curve B है, B के किसी एक point पर, मालो मैं इस point पर tangent draw करता हूँ, इस point पर tangent draw करता हूँ, तो देखो यह जो line है, यह A के parallel बन रही है, इसका मतलब time axis से यह angle theta बना रही है, इसका मतलब time TB से पहले कोई एक point होगा, B graph के लिए, या B train के लिए, उस point पर velocity of A और velocity of B equal हो से यह हो रहे हैं, तो third option जो है correct हो जाता है, fourth option की बात करते है, somewhere on the graph, both trains have the same acceleration, रहाँ जब इनकी velocity अलग अलग है, तो acceleration कहां से same होगा, somewhere on the graph, both trains have the same acceleration, किसी एक point पर, इनका जो acceleration है, सेम होगा, होगा ही नहीं, कता ही नहीं होगा, क्योंकि A का acceleration क्या होगा, A की अगर acceleration की बात कर हूँ, तो A का acceleration तो 0 है, A का acceleration क्या है, 0 है न मेरे भाई, 1 acceleration क्या है, 0 क्योंकि velocity क्या है, इसकी, constant है, velocity क्या है, constant है, लेकिन B की बात करें, तो B के हर point पर आपको velocity मिलेगी, velocity 0 नहीं होगी, क्योंकि देखो ये graph जो है ना, flat नहीं हो रहा है, ये ध्यान रखना, ये जो B का graph बन से बना रखता है, ये, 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 ये flat नहीं है, ये बिल्कुल state line नहीं बनी यहाँ पर, ये कुछ इस तरह से बना और ये बिल्कुल ऐसे चलता चला जाएगा, चलता चला जाएगा, समझ महा गया, तो इसका मतलब इसकी velocity कहीं पर भी 0 नहीं हो रही है, अगर फोर्थ option भी सही नहीं है, सिर्फ third option जो है correct है, clear है,